हेलो बच्चों, कैसे हो? फर्स्ट क्लास। तो चलिए Magnetic Effect Part 9। तो मुझे पक्का यकीन है क्या कि पार्ट 1 से लेकर पार्ट 8 तक की पूरी थियरी आपकी कंप्लीट हो गई होगी, उधर पूरा फर्स्ट क्लास आपका तैयार हो गया होगा। थ्योरी में यह लास्ट पार्ट है और इसके बाद अब जितने भी हम लोग करते जाएं वो सब न्यूमेरिकल्स हैं। तो आइए, तो आज का टॉपिक है, आज का टॉपिक है magnetic effect part 9, cyclotron and Lorentz force. ये क्या होते हैं? एक क्वेश्चन यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट है, फिक्स है, क्लियर। तो नहीं ये वाला नहीं तो ये वाला, ये वाला नहीं तो ये वाला, जानते ही हो, मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो चलिए जम करके तैयार करिए, खूब अच्छी तरह से कंसेप्ट को समझिएगा, क्लियर। और कहीं पर भी कोई भी डाउट होता है तो तुरंत पूछिए। ओके, P100 physics और मैं आपका S D P Sir. Okay चलिए, तो okay, come on the point. सबसे पहले देखा जाए कि Lorentz force है क्या, तो write the heading Lorentz force. Lorentz force, एक हुआ है साइंटिस्ट Lorentz और एक हुआ है लेंज। तो लेंज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन वाले चैप्टर में जो ई एम आई का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का थर्ड लॉ है ना, तो गिवन बाय लेंज। और Lorentz ने क्या किया था, कुछ विशेष काम नहीं, ये क्या किया ना, दो फोर्स को आपस में जोड़ दिया था। तो यहाँ पे Lorentz, अभी आगे आएगा लेंज। मीन्स कि लेंज क्या बताता है, लेंज इंड्यूस्ड ई एम एफ का डायरेक्शन बताता है। Direction of induced E M F will be where. और Lorentz क्या बताता है, दोनों में डिफरेंस, नाम में कंफ्यूजन ना हो। तो Lorentz क्या बताता है, Lorentz किसी एक ही स्पेस में, किसी एक ही बिंदु पर, किसी एक ही जगह पर यदि दो फील्ड हों, कौन सी दो फील्ड, इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक, तो यदि दो फील्ड हो कहीं पर, तो उस समय उस चार्ज पार्टिकल पर फोर्स कितना, किधर, कब लगेगा, और कहीं वेलोसिटी सेलेक्टर बताना हो तो कैसे वो बनेगा। वेलोसिटी सेलेक्टर मीन्स किसी पार्टिकुलर स्पेस में हम चाहते हैं कि केवल इतने ही वेलोसिटी वाले, केवल इतने ही वेलोसिटी वाले बिल्कुल फिक्स वैल्यू के चार्ज आयन ही इंटर करें, तो वहाँ पे हमको एक फिल्टर लगाना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए हम चाहते हैं कि कहीं किसी स्पेस में हमको ज़रूरत है कि two into ten power six metre per second के सो मूव कर रहा हो, क्या बोला, two into ten to the power six metre per second speed से ही जो जो, जो चार्ज पार्टिकल जा रहा हो, केवल वही उस स्पेस में इंटर करे। तो आपको क्या करना होगा, इसके नीचे वाली जो वैल्यू है two into ten to the power six से नीचे वाले को भी फिल्टर करना है, यानी कि काट करके अलग कर देना है, और जो इसके ऊपर वाली वैल्यू है उनको भी फिल्टर करना है, यानी उसको कट कर देना है। तो बीच की एक वैल्यू केवल इस रीजन में पास करे, तो यहाँ पर लगाते हैं, क्या बोलते हैं, तो यहाँ पर जो टेक्निक लगाते हैं उसको कहते हैं व्हाट, वेलोसिटी सेलेक्टर। वेलोसिटी, तो उसे बोलते हैं velocity selector. Okay, what is the principle of this velocity selector? What is the principle of this velocity selector? It, it is based on Lorentz force. यह किस पर बेस्ड काम कर रहा है? Lorentz force पर। वेलोसिटी सेलेक्टर किसी पार्टिकुलर स्पेस से कौन सी, कौन सा, कौन सा कितने वैल्यू का चार्ज पार्टिकल इंटर करेगा स्पेस में, या हमको, हमको भेजना है इधर, बाकी को ब्लॉक करना है, तो ब्लॉकिंग कैसे होगी, किससे होगी? Velocity selector. तो therefore you can say now that velocity selector is the simple technique to block, to filter, filter other charge particles which has velocity more or less than a specific velocity, more or less than a specific velocity. For example, let us consider your requirement is, let us consider your requirement is velocity equal to, अभी एग्जांपल बोला 2 into 10 power 6 meter per second. Then your requirement is this only, and there are many charge particles. Then you have to block or the stop or the filter which has, no, which has V less than 2 into 10 to the power 6 meter per second, and also, also V greater than 2 into 10 to the power 6 meter per second. इनको भी हमको फिल्टर करना है, इनको भी फिल्टर करना है। इनको फिल्टर करने के लिए क्या यूज करोगे? Velocity selector. And now keep in mind how it is possible. Now keep in mind how it is possible. Okay, तो चलिए यहाँ तक नोट कर लीजिए, पहले वैल्यू ये नोट कर लीजिए ताकि मैं आगे बढ़ूँ। कर लिया, पॉइंट नोट कर लिया। वेलोसिटी सेलेक्टर पहले तो बस इतना अभी लिखिए, केवल केवल बस इतना लिखिए, दो लाइन लिखिए केवल। क्या लिखिए? Lorentz force डालिए और लिखिए कि इससे नीचे फिर लिखिए कि वेलोसिटी सेलेक्टर, फिर लिखिए कि velocity selector is based on the Lorentz force. Principle of the velocity selector is Lorentz force. Lorentz force लिख दिया। And find, and for example suppose करिए कि रिक्वायर्ड वेलोसिटी, सपोज करें कि required velocity equal to 2 into ten power 6 meter per second anywhere in any space for any purpose. And suppose there are many types of the charge particles having the different different velocities, then you have to block or the filter or the filter more velocities and less velocities. V less than 2 into 10 power 6 meter, it has to block. V more than 2 into 10 power 6 meter, it has also to block, it has also to filter. And then what is the process? Okay, आगे बढ़ा जाए, चलिए नोट कर लिए होंगे पॉइंट इतना, आगे बढ़िए। और अब ये क्या है lorentz force, अब वहाँ चला जाए और यहाँ से वेलोसिटी सेलेक्टर हम कैसे बनाएंगे, तो फिर हम उस पर चलते हैं कैसे काम करता है। ओके चलिए, तो Lorentz force in any space, let us consider there are two fields are present. Let, let in, let in any space, let in any space consider, consider two fields, two fields, two fields are present. Right, right first. तो let in any space, let us consider two fields are present. कहीं कंसीडर किया जाए कि उसमें दो फील्ड हैं, कौन कौन से फील्ड हैं? E, E and B, ये दोनों हैं, electric field और magnetic field कहीं पे दोनों प्रेजेंट है। ओके, और एक चार्ज पार्टिकल है प्लस क्यू, ये चार्ज पार्टिकल उस फील्ड में जा रहा है। फील्ड कितने डिग्री पर है, कैसी है, डज not matter, वो बात की बात है। पहले तो होगा क्या, कहीं भी हो उनका डायरेक्शन है तो अभी जब न्यूमेरिकल हम लोग निकाले निकालेंगे तब देखा जाएगा। अब ऐसे सोचा जाए कि कहीं पर भी यहाँ पर ई भी है एंड और क्या है, बी भी है, दोनों हैं। ये चार्ज पार्टिकल है क्यू, मास है इसका एम। तो एक बात आप अच्छी तरह से क्लियर है जो हम लोग पढ़ चुके हैं इसी में online electric field and potential वाले चैप्टर में, वहाँ बहुत ही सही, बहुत ही अच्छा एक्सप्लेनेशन वहाँ पर है वीडियो में, आप पीछे बैक होकर देख लें ना। तो फिलहाल अब यहाँ पे टॉपिक पर तो चलिए, तो हम लोग जानते हैं कि इलेक्ट्रिक किसी भी कोई भी चार्ज पार्टिकल यदि electric field में है तो उस पर फोर्स लगेगा। उस पर फोर्स कितना लगेगा, क्लियर है आप, E equal to F equal to Q E लगेगा। यहाँ क्वेश्चन उठता है यह कि फोर्स ये कब लगेगा, either, either this charge is in motion, Either this charge is in motion, या दूसरा मैं कहूँगा कि और, मैं यदि ऑप्शन दूं आपको बना करके क्वेश्चन, और in either, either this charge is in motion और, और इन रेस्ट, और फिर ऑप्शन बना दूं आपको कि और in both position, in both cases. मार दीजिए निशान किसी पर एक पर, पर जल्दी से मार दीजिए कि इलेक्ट्रिक जो फोर्स होता है, बस यही सीखना है यहाँ पर, ज़बरदस्त कमांड इस पर करना, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बहुत टेक्निकल आएंगे आपको, समझे। मैं अभी पहले तो यह अच्छी तरह से क्लियर करना है ताकि वहाँ क्वेश्चन गलत ना होने की चांसेस हो कुछ भी। ओके, नीट आईआईटी दोनों के लिए। तो F equal to Q E, F equal to Q E, you know well that this is the electric force acting on the charge particle, this electric force acting on the charge particle. Either this charge is in motion, क्या मोशन में होता, दूसरा आर इन रेस्ट, कि रेस्ट में होता, आर इन बोथ, यानी कि चाहे जिसमें हो, चाहे रेस्ट हो चाहे मोशन में, दोनों में फोर्स एक ही लगता है, इक्वल लगता है, does not matter that charge particle is in the velocity और in the rest. Yes, this is the correct option. मारिए निशान पहले क्लियर करिए, वहां पर लिखिए, साफ क्लियर करिए। किसी electric field में चार्ज पार्टिकल चाहे रेस्ट में रहे या चाहे वह मोशन में रहे, हमेशा उस पर एक इलेक्ट्रिक फोर्स लगता है, और वह यह इस बात पर डिपेंड नहीं करता कि वह मोशन में है या कि वह रेस्ट में है। वह इस बात पर भी डिपेंड नहीं करता, वह इस बात पर भी डिपेंड नहीं करता कि वह कितना डिग्री का एंगल बना रहा है। क्लियर? यह इक्वेशन ये कहता है कि electric force F E, electric force will be just in the direction of the electric field. जो electric field का डायरेक्शन होगा वही फोर्स का डायरेक्शन होगा। अब चाहे वह चार्ज रेस्ट में हो या चाहे वह चार्ज मोशन में हो। तो यहाँ पर हम लोग आता है, अब यहाँ से क्वेश्चन क्या आएगा, यहाँ पर एक चार्ज पार्टिकल होगा, किसी थीटा डिग्री का एंगल बनाता हुआ वह इंटर करेगा मैग्नेट इसमें electric field में, और वहाँ पर आपको उसका पाथ डिराइव करना होगा कि what will be the equation of the path of the charge particle. तो जस्ट इसके बाद अभी मैं लेता हूँ, इसको एक्सप्लेन कर दूँ पहले, तब मैं लेता हूँ उसको। तो वहाँ पर आपको एक्सप्लेन करना होगा कि what will be the path, what will be the path of the charge particle, और फिर वहाँ से न्यूमेरिकल आएगा। तो पाथ उसका पैराबोला बनेगा, कैसे बनेगा वो अभी हम लोग देखेंगे। क्लियर? चलिए ओके, कमान, ये बात क्लियर हो गए यहाँ पे। तो इलेक्ट्रिक फोर्स आप क्लियर हो गए कि चार्ज, देखो बेटा अच्छी तरह से नोट करो कि यह चार्ज यहाँ पे इंडिकेट करिए इसको, चार्ज चाहे रेस्ट में हो या चाहे मोशन में, साफ साफ लिखा क्लियर, रेस्ट में हो चाहे मोशन में हो, दोनों ही केसेज में force F equal to Q E ही लगेगा, उतना ही लगेगा, उसके न्यूमेरिकल वैल्यू, फोर्स के न्यूमेरिकल वैल्यू, उसके दिशा में कोई अंतर नहीं पड़ेगा। अब आइए यहाँ पर, हाँ अब यहाँ पे आ जाइए, यहाँ पे क्या होगा, हाँ यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर मीन्स कि अब, अब हम चलते हैं मैग्नेटिक फोर्स पर। तो चूंकि हम लोगों ने माना है कि यहाँ पर इलेक्ट्रिक फोर्स भी है और मै-, अ, electric field भी है और magnetic field भी है, तो electric field का तो रिजल्ट देख लिया क्या होना है, magnetic field के रिजल्ट के विषय में हम लोग अच्छे से क्लियर है कि क्या होता है, क्या होता है, कम ऑन द पॉइंट ना हो। अब ये चार्ज है, अब हम, हम फिर चलते हैं वैसे, अब हम ये देखते हैं कि यदि V का मान जीरो है, मीन्स कि यदि चार्ज magnetic field में रेस्ट में है तब क्या होगा, magnetic field में क्या होता है। तो जानते हैं कि यहाँ पर magnetic field, magnetic force F M बराबर कितना होता है, Q V B sine theta होता है, जहाँ पर वेलोसिटी वेक्टर v और magnetic field B के बीच का एंगल थीटा होता है। ओके, पीछे आप लेक्चर में पढ़ चुके होंगे सारे वीडियो में। तो velocity v, velocity v and B ना, एंड बी के बीच का एंगल है थीटा, इन दोनों के बीच का एंगल है theta. Means you can say this is like this V and this is suppose V, this angle is theta here, which, which theta is given to you. तो this is the force, mind this is the force. Suppose करो कि यह चार्ज हमने माना रेस्ट में है, तो सीधी सी बात है, देख रहे हैं साफ साफ दिख रहा है साफ, एफ एम बराबर जीरो हो जाएगा, एफ एम बराबर जीरो हो जाएगा। मीन्स कि यहाँ पर magnetic field होगा या नहीं, इसका मतलब हुआ कि electric field तो अवश्य होगी, electric field तो अवश्य होनी है। बात रही magnetic field की, electric field तो अवश्य होनी है, देख रहे हैं आप। अब बात होनी है magnetic field की, तो magnetic field में क्या हो रहा है, क्या पढ़ रहा है, lorentz force. ओके हाँ, अब आइए, तो इलेक्ट्रिक फोर्स तो अवश्य होगा, बात रही मैग्नेटिक फोर्स की। यदि लेट v इक्वल टू जीरो, यदि चार्ज रेस्ट में है तो उसके ऊपर कोई magnetic field, magnetic force नहीं लगता, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, यदि ऐसा हुआ कहीं पर कि magnetic field की दिशा बी और वही दिशा हो गई वी की, या दोनों एक ही दिशा में हो गए, तभी देख रहे हैं कि थीटा का मान जीरो डिग्री हो जाना है, हो जाना है, तब फिर क्या हुआ, एफ एम बराबर जीरो हुआ, हुआ ना। ऐसा क्यों? क्योंकि साइन जीरो साइन जीरो बराबर जीरो होता है। साइन थीटा है ना आपके इक्वेशन में, ये साइन थीटा है ना, तो थीटा की वैल्यू जीरो कह रहा है, यानी उसी दिशा में, उसी दिशा मतलब कि थीटा जीरो हुआ, और जब थीटा जीरो हुआ तो साइन थीटा बराबर जीरो, साइन जीरो बराबर क्या हुआ, जीरो, तो साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है, तब भी क्या हुआ, एफ एम बराबर जीरो हुआ, है ना। दूसरा पॉइंट हो गया। तो यदि चार्ज रेस्ट में है तो कोई मैग्नेटिक फोर्स नहीं, और चार्ज मोशन में है लेकिन magnetic field की दिशा में है तब भी कोई फोर्स नहीं, और यदि magnetic field नहीं है, है ही नहीं तब भी कोई फोर्स नहीं। मीन्स क्या, नंबर तीन पे चाहे तो हम लिख दें कि यदि let B equal to zero, field ही शून्य है, तब तो खैर एम एफ एम का सवाल ही नहीं उठता है, एफ एम तो जीरो होना ही है, तब तो एफ एम ऑटोमेटिकली जीरो है। फैंटास्टिक। चलिए माइंड ध्यान देना है अच्छी तरह से, बहुत ही अंदर घुस करके physics के अंदर घुसिए। कंसेप्ट क्या पढ़ रहे हैं, physics concept, keep strong your concept, strong your concept. हमको एक दो क्वेश्चन रटना नहीं है, दो चार क्वेश्चन के न्यूमेरिकल से कोई मतलब नहीं। Physics की पढ़ाई नहीं, धुनाई करिए, एक एक सूत्र अलग हो जाए physics का, और आंखों के सामने कर सब कुछ दिखे ऐसे कि क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है। न्यूमेरिकल तो उसके बाद में तो आप फटाफट कर लेंगे सब। फिलहाल कम ऑन द पॉइंट। हाँ देखो बेटा, तो क्लियर हो गया। अब किसी भी स्पेस में, किसी भी स्पेस में यदि कोई चार्ज पार्टिकल है, माइंड ध्यान देना, किसी भी स्पेस में यदि कोई चार्ज पार्टिकल है और आपको न्यूमेरिकल अब सॉल्व करना है, तो अब कहीं पर भी कोई भी न्यूमेरिकल आया, किसी भी स्पेस में कहीं पर कोई चार्ज पार्टिकल है और यदि उसमें डिफ्लेक्शन है, ध्यान देना क्या बोला कि यदि उसमें डिफ्लेक्शन है, यानी कि चार्ज पार्टिकल जहां था पहले टी बराबर जीरो पर आपको दिखाया जा रहा है कि चार्ज पार्टिकल में कुछ डिफ्लेक्शन हुआ, चाहे राइट हुआ चाहे लेफ्ट हुआ चाहे स्ट्रेट हुआ, मीन्स कि चार्ज पार्टिकल अपना स्थान बदला, तो पक्का है एक चीज़ तो होना ही है। क्या होना है, क्या होना है, इलेक्ट्रिक फोर्स तो होना ही है, क्योंकि वहां पर कहा गया है कि electric field भी प्रेजेंट है, तो electric field प्रेजेंट है, इसका मतलब कि इले-, तो इलेक्ट्रिक फोर्स यह चाहे लगे या ना लगे एफ एम, लेकिन एफ ही तो लगना है ना, वो तो लगेगा ही लगेगा, तो एफ ही तो लगना ही लगना है। अब जा देखिए, यदि मैग्नेटिक, यदि मैग्नेटिक फोर्स हुआ जीरो, यदि सपोज करिए कि दो कंडीशन है, दो में से, इसमें से कोई एक कंडीशन लागू हो रहा है, सपोज करिए कि वी वेलोसिटी जीरो है, तो इसका मतलब यह हुआ कि जिधर चार्ज पार्टिकल डिफ्लेक्ट हुआ है वही दिशा electric field की दिशा है, है कि नहीं, है ना। अच्छा, दूसरा क्या, दूसरा क्या, यदि वेलोसिटी, यदि ये भी संभव है, ये भी संभव है क्या कि जिस दिशा में डिफ्लेक्शन हुआ है वह तो दिश-, दिशा कंफर्म है कि electric field का होगा, वही दिशा electric field की होगी। हाँ, एक चीज़ और है, बशर्ते कि एफ एम जीरो हो। तो यदि एफ एम जीरो है और F M by any means zero है, एफ एम किसी भी कारण बस जीरो है, कारण सामने है और चार्ज में डिफ्लेक्शन हो रहा है चार्ज पार्टिकल में, इसका मतलब कि जहाँ डिफ्लेक्शन हुआ, जिस दिशा में हुआ डिफ्लेक्शन, एफ एम जीरो है तो वह दिशा electric field की दिशा थी। अब सवाल ये है कि यदि दोनों प्रेजेंट हों, यदि electric field भी प्रेजेंट है और magnetic field भी प्रेजेंट है, फिर भी इस चार्ज पार्टिकल में डिफ्लेक्शन का रहा जीरो है, तब ऐसा कैसे संभव है, है ना? तब ऐसा कैसे संभव है? Electric field भी है, magnetic field भी है, फिर भी डिफ्लेक्शन जीरो है, हो जाएगा। कैसे? कैसे? एक हो सकता है, क्या हो सकता है कि जितना, जितना इलेक्ट्रिक फोर्स लगे पार्टिकल पर, जितना इलेक्ट्रिक फोर्स लगे पार्टिकल पर, उतना ही मैग्नेटिक फोर्स लगे पार्टिकल पर, और दोनों एक दूसरे के अपोजिट हों, दोनों एक दूसरे के अपोजिट हों तो डिफ्लेक्शन होगा? नहीं होगा। क्यों? क्योंकि नेट फोर्स क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। क्योंकि नेट फोर्स जीरो हो जाएगा, पक्का नेट फोर्स जीरो हो जाएगा। अब देखिए, तो जितना electric field लगा हो उस पर, जितना इलेक्ट्रिक फोर्स लगा हो उतना ही मैग्नेटिक फोर्स हो, तो नेट फोर्स जीरो हो जाएगा। तो फिलहाल नेट फोर्स हुआ क्या कहीं पर, तो पहले तो ये पॉइंट नोट कर लिया आपने, ये पॉइंट नोट हो गए कि कब कब ये जीरो होगा। अब Lorentz इक्वेशन क्या निकला तब यहाँ से, फिर आइए न्यूमेरिकल इन बात को डिस्कस हम अभी आगे करते हैं। तो आ जाइए अब न्यूमेरिकल से क्या, क्या अभी के क्या संभावना रही है, एक बार फिर से देख लें। एफ बराबर Q V B sine theta, तो this is the magnetic force, Q charge V velocity V sine theta, कहाँ का एंगल है दिख रहा है आपको। कब कब मैग्नेटिक फोर्स जीरो हो सकता है, तो देखिए बी का मान जीरो तभी जीरो हो सकता है यदि magnetic field और चार्ज पार्टिकल की, चार्ज पार्टिकल के मोशन की दिशा यानी कि बी और वी दोनों एक ही दिशा में है, तभी ये फोर्स जीरो हो जाएगा। क्यों जीरो हो जाएगा? एक्सप्लेनेशन यहाँ पर है कि थीटा इक्वल टू जीरो है तो साइन जीरो बराबर जीरो हो जाएगा, एफ एम बराबर जीरो हो जाएगा। यदि बी का मान जीरो है तभी एफ एम जीरो हो जाएगा। क्लियर है? और यहाँ पर देख चुके हैं आप कि इलेक्ट्रिक फोर्स कभी भी, इलेक्ट्रिक फोर्स कभी भी हाँ, जीरो नहीं हो सकता है। एफ बराबर क्यू ही रहेगा, एफ बराबर क्यू ही ई रहेगा, बशर्ते कि क्यू और ई दोनों प्रेजेंट हो, चार्ज भी हो और electric field भी हो, चाहे वह रेस्ट में रहे चाहे वह मोशन में रहे। Clear? Okay, come on. And now the point is that what is the Lorentz force. तो ये जो दोनों फोर्स आपने अभी डिस्कस किया, ये दो दोनों फोर्स आपने जब अभी डिस्कस किया कि क्यू ई का क्या नेचर है और एफ एम का क्या नेचर है, आपने यहाँ नेचर डिस्कस किया है एफ एम का, क्या Q V B एफ एम बराबर क्या, Q V B sine theta. Okay, तो ये दोनों फोर्स का आपने नेचर डिस्कस किया कि कब कौन लगता है, किस अवस्था में कौन सा जीरो हो सकता है। अच्छी तरह से पहले इससे डीप नॉलेज यहाँ पर ले लीजिए, इकट्ठा कर लीजिए, रफ पर लेकर के दस बार प्रैक्टिस कर लीजिए। तब क्या हुआ, अब कहीं स्पेस में दोनों हैं तो एफ बराबर कितना हुआ भाई, नेट एफ कितना हुआ, एफ नेट कितना हुआ। तो हमारे पास दो फोर्स मुझे दिख रहे हैं, F E plus F M. कहीं पर भी यदि दोनों फील्ड प्रेजेंट है तो हमको दो फोर्स दिखेंगे, F net plus F E plus F M. अच्छा, इसको हम लोग जानते ही हैं, इसको तो अभी अभी पढ़ा है, सामने दिख रहा है अभी एफ बराबर क्यू ई होता है, और प्लस एफ एम इसको भी देखा है, Q V B sine theta होता है। हाँ, देखा अभी अभी यहाँ सामने है। तो एफ नेट कहीं पर भी कितना हुआ, तो क्यू ई, ये तो ऐसे ही इसमें कोई प्रोडक्ट वाला तो है नहीं, इसको हम लोग जानते हैं किस फॉर्म में ले देते हैं, क्रॉस वेक्टर फॉर्म में। क्या लिखते हैं, Q vector V cross vector B लिख सकते हैं। ओके, तो this final equation, this is the final equation of the Lorentz force. देख रहे हैं, तो इसने कुछ नहीं किया, दोनों फोर्स को जोड़ दिया और नाम पड़ गया उसका Lorentz force. कुछ किया है, देखिए सामने, तो यही क्या है, this is the Lorentz force. इसको कहते हैं ना Lorentz force, this is the Lorentz force. Okay, आइए अब, अब बात रही कि कहीं पर, हम्म, अब बात रही कि कहीं पर भी यदि नेट फोर्स ऐसा कैसे हो सकता है, कहीं पर भी नेट फोर्स जीरो हो, इसके लिए क्या होगा, कहीं पर नेट फोर्स जीरो हो। अब जा देखिए, सपोज करिए कि किसी स्पेस में कहीं पर भी एक कोई प्लस एक चार्ज पार्टिकल है क्यू, यहाँ पर लगने वाला फोर्स इससे ऊपर है एफ ई, और एक दूसरा फोर्स है कौन सा, एफ एम, यहाँ पर देखा आपने, और इसके ऊपर इस चार्ज पार्टिकल के ऊपर फोर्स लगने वाला है F net, F net. Okay, कहा जा रहा है क्वेश्चन में कि when, when F net equal to zero, कर दीजिए जीरो इसको, जीरो बराबर कितना हुआ, Q E plus Q V cross B, okay. अच्छा, अब जा देखिए, यदि इन दोनों के बीच में वी और बी दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, keep in mind V, V and B at, हाँ, या ऐसे कर दें, देखो ये परपेंडिकुलर का निशान हो गया, तो V and B are perpendicular हो तब क्या होगा, तो थीटा की वैल्यू हो गई 90 डिग्री, हो गया, थीटा 90 हो गया। अब देखो तो फिर क्या हुआ, हाँ तब क्या हुआ भाई, आइए, तो अब ये क्या बना, हाँ यहीं पे आ जाइए, देखिए, तो zero equal to Q E, Q E Q E plus क्या 90 है, तो Q V B sine theta sine 91 हो गया दोनों। अब ये लाइन आगे इधर ले, बराबर के इधर ले जाइए, इक्वल के निशान को उधर ले जाइए, Q E equal to minus Q V B हो गया। अब जा देखिएगा Q E equal to Q V B, Q को हटा दीजिए, बचा क्या, E equal to minus V B, V बराबर कितना आया, V equal to E upon B. Mind what should be the velocity, यहाँ पे साइन माइनस है, तो यदि जब इसका वेक्टर फॉर्म में इसको लिखेंगे, ई और बी को वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे तो साइन लगाएंगे, और यदि स्केलर फॉर्म में लिखेंगे इसको, खाली स्पीड यहाँ पर चेक करना चाहेंगे, यदि स्पीड चेक करना चाहेंगे तो यहाँ पर वेक्टर लगाने की कोई जरूरत नहीं होगी, क्योंकि आपको न्यूमेरिकल वैल्यू नहीं, अ, कोई डायरेक्शन नहीं चाहिए, केवल आपको न्यूमेरिकल वैल्यू चाहिए कि कितना, what should be the magnitude of the velocity, this speed. यानी अब अगला पॉइंट क्या, तो अभी मैंने बात किया था आते आते क्या वेलोसिटी सेलेक्टर, तो this is the value fix, speed now here speed becomes fix, why, because E is fix, B is fix, this is the fixed numerical value, this will be of a new fixed numerical value, whatever be the value, तो E and B will be fixed, therefore the velocity will be fixed, clear, and the direction will be also E vector E upon vector B, जो का जो डायरेक्शन आएगा that will be the direction of the velocity. और न्यूमेरिकल वैल्यू क्या होगी, electric field की न्यूमेरिकल वैल्यू बटे magnetic field की न्यूमेरिकल वैल्यू बराबर स्पीड होगी हमेशा। और यही जब हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव पढ़ते हैं वहाँ पर यही आता है ना, क्या आता है वहाँ पर कहते हो कि magnetic peak value of the electric field upon peak value, means peak value of electric field बटा peak value of the magnetic field बराबर इसी को कहते हो सी ना, यही प्रकाश की चाल होती है ना बेटा। This is the C equal to E naught upon B naught C, प्रकाश की चाल, light, speed of the light C, C equal to E naught upon B naught. Okay, एक ही चीज है। हाँ, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वाले चैप्टर में इसको क्या बोलोगे, नाम दूसरा लोगे, क्या कहोगे, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, एम्पलीट्यूड, हाँ एम्पलीट्यूड। तो this is the amplitude of the electric field. Note करो, amplitude of the electric field, amplitude of the magnetic field. तो तो जानते ही हो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में इलेक्ट्रिक वेक्टर भी होते हैं और मैग्नेटिक वेक्टर भी होते हैं, दोनों सेम फेज में होते हैं, दोनों 90 डिग्री पर होते हैं। क्या बोला? हाँ फिर से बोलो, दोनों सेम फेज में होते हैं और दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं। कैसे? ऐसे ऐसे। और सी कहाँ पर होता है? This is C, this is C. ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ट्रेवल करते हैं। ये electric field, ये magnetic, electric magnetic, electric magnetic, दोनों के बीच फेज डिफरेंस, दोनों के बीच का, दोनों, दोनों एक दूसरे के direction and phase difference, direction and phase difference both are the different different points. Direction and other things, phase and other things. फिर से सुनो, याद आ रहा है ना? फेज बता चुका हूँ पहले। फेज, फेज क्या होता है? Phase is that physical factor, that physical quantity which tells about, which tells about the position, the location of the oscillating particle or the body or the, or the particle performing circular motion or oscillatory motion or periodic motion. That physical quantity, that physical factor which, which shows the location, position of the such type of any particle, that is called phase. And direction, direction represent, direction represent the direction of the velocity, means in which direction body is moving, so that, that is direction. तो दोनों अलग-अलग चीज़ है बेटा। ओके, तो ये देखो, जब यह electric field, electric field या magnetic field, electric field magnetic field दोनों एक दूसरे के 90 डिग्री पर है, है कि नहीं? देखो दोनों एक दूसरे के 90 डिग्री पर है ना, लेकिन दोनों सेम फेज में है। आपसे नीट में पूछा गया क्वेश्चन था यह ना कि दोनों फील्ड ई और बी होती हैं एट 90 degree, at 180 degree in the same phase, आया था, याद आ रहा है क्वेश्चन? तो फिर अब नहीं आएगा दोबारा, फिर आएगा ना। लेकिन अभी पढ़ोगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव आपका एक चैप्टर आएगा, लेकिन उसकी प्रॉपर्टी यहीं से डिफाइन होगी, फिर से ये पढ़ेंगे हम लोग वहाँ पे। तो क्लियर होगा बेटा? तो V equal to क्या हुआ? माइनस ई बाई बी। अब यहाँ पर आप कहोगे कि सर ये माइनस क्या शो कर रहा है?
है ना क्वेश्चन कि ए माइनस क्या शो कर रहा, तो नेट फोर्स को जीरो होना था ना, नेट फोर्स को जीरो होना है ना, तो नेट फोर्स कैसे जीरो होगा? अब इसका मतलब ये हुआ, ध्यान देना बहुत अच्छी तरह से, अब इसका मतलब ये हुआ कि जिधर इलेक्ट्रिक फोर्स लग रहा था उसके जस्ट अपोजिट दिशा में यदि मैग्नेटिक फोर्स लगे तभी ऐसा होगा, होगा ना भाई, तभी ऐसा होगा जब एक जिधर इलेक्ट्रिक फोर्स लग रहा है उसके जस्ट अपोजिट मैग्नेटिक फोर्स लगे तभी ऐसा होगा। और अब ऐसा होने के लिए क्या चाहिए, ऐसा होने के लिए क्या चाहिए जानते हो? क्या जानते हो? अब हमको देखो एक तो पक्का है, क्या पक्का है? क्या सपोज करिए कि कहीं पर इलेक्ट्रिक फोर्स एक्स एक्सिस पर है, प्लस एक्स एक्सिस पर है, तो हमको रिजल्टेंट मैग्नेटिक फोर्स किधर चाहिए? माइनस एक्स एक्सिस पर चाहिए, तब जीरो होगा। तो माइनस पर हमको, माइनस एक्स पर हमको लाना है क्या? माइनस एक्स पर हमको लाना है मैग्नेटिक फोर्स। अब ये तो क्लियर है आपका कि वेलोसिटी और magnetic field दोनों में एक्स कंपोनेंट नहीं हो सकता। फिर से सुनो, हमने अभी क्या एग्जाम्पल लिया, हमने एग्जाम्पल लिया, सपोज करो कि इलेक्ट्रिक फोर्स थ्री डी में समझो इसको, सपोज करो कि इलेक्ट्रिक फोर्स प्लस एक्स पर है, इसको जीरो करना है, कैसे करोगे जीरो? जब मैग्नेटिक फोर्स भी किस पर हो, किस पर हो? एक्स पर, लेकिन दिशा क्या हो, दिशा दोनों की क्या हो, दोनों की डायरेक्शन क्या हो? अपोजिट, दोनों के डायरेक्शन अपोजिट, तभी जीरो होगा ना। ये क्या है? एफ ई, ये क्या है? ये क्या है? एफ एम, दोनों अपोजिट। तब क्या हुआ, तब क्या हुआ? जीरो, तब फोर्स जीरो हुआ है ना। क्लियर? अब जा देखना, अब बात हो रही थी, अब अच्छा अब देखो ना, अब यह तो कंफर्म है कि इलेक्ट्रिक फोर्स एक्स एक्सिस पर है तो electric field का दिशा तो अपने आप फिक्स हो गया, electric field की दिशा तो अपने आप फिक्स हो गई। क्या फिक्स हो गई कि ई बराबर E naught I vector, electric field की दिशा तो फिक्स हो गई कि E equal to E naught I. क्यों? क्योंकि जिधर electric field होता है उधर ही फोर्स लगता है, तो फोर्स हमने माना है एक्स पर, तो electric field की दिशा ऑटोमेटिकली फिक्स हो गई।
हो गया। अब फिर देखो, अब बात हम किसी कर रहे हैं, magnetic field की। तो मैग्नेटिक फोर्स किस पर आया बेटा, या left hand rule, magnetic force किस पर आया, माइनस एक्स। तो करो, हाँ करो जल्दी, इधर इधर करो माइनस एक्स। तो दिस थंब, अंगूठा तुम्हारा माइनस एक्स पे लगा दो, तो बी किधर है, डाउन, यानी कि फील्ड डाउन है, है। और, और चार्ज का मोशन किधर है, हमारी तरफ, चार्ज का मोशन। क्लियर? मीन्स अब देखो, अब एफ नेट शून्य हुआ है, ध्यान देना, एफ नेट जीरो हुआ है आपका, तो एफ नेट जीरो था, ऐसा कैसे संभव था जब यह थंब माइनस एक्स पे है। देखिए, तब ये किस पर है, magnetic field किस एक्सिस पर आ रही है, तो हम लोग इसको माने हैं इधर एक्स, इधर माने हैं माइनस वाई। अब हम लोग इसको क्या मान सकते हैं, क्या क्या पॉसिबिलिटी है देखिए। तो अब हम या तो इसको वाई मान लें, नो प्रॉब्लम, तो वाई डायरेक्शन में क्या हो सकता है, हाँ वाई मानना पड़ेगा। तो देखिए, तो हम ये माने थे एक्स, हम्म, सुनिए ध्यान से, ये माने हैं हम, इधर माने थे एक्स, तो अब हम इधर मान सकते हैं आपकी तरफ वाई, तो अपनी तरफ क्या मान लूँ, माइनस वाई, ऊपर क्या मानूँ, जेड। हाँ बनाइए जल्दी कॉपी में, कॉपी बनाओ जल्दी। हाँ इधर पेन से खींचो, इधर खींचा, माइनस एक्स करो, चलो उससे उल्टे दिशा में जाओ, प्लस एक्स करो, अपनी तरफ प्लस वाई करो, खींच दिया उधर अपनी तरफ, मेरी तरफ खींचो, माइनस वाई करो, किया। अपने पेज पर ऊपर ऊपर, <laughs> हाँ, कैसे खींचोगे, ऊपर 90 डिग्री पर इमेजिन करो ऊपर, या डाटा लगा दो वहाँ पर ऊपर, या नहीं तो एक लाइन ऊपर दिखा दो ऐसे ही, और लिख दो ऊपर, देखो तो ऊपर जेड। यदि ऐसा हो, यदि ऐसा हो तो क्या मिला हम लोगों को, net field will be zero. Certain, clear हो गए पक्का। अब जा देखना ये किस कंडीशन को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, नेट फोर्स जीरो। अब दोनों फील्ड हमारी कैसे मिली, वेलोसिटी मेरी किधर है, जल्दी लिखो, जल्दी लिखो, फास्ट लिखो, जल्दी लिखो, वेलोसिटी लिखिए जल्दी यार, वहाँ वेलोसिटी, हाँ जल्दी बोलिए क्या लिखे, वेलोसिटी बराबर माइनस, वेलोसिटी बराबर माइनस वाई पे है ना, हमारी तरफ है ना, और तुम्हारी तरफ वाई है ना, तो मेरी तरफ है, तो वेलोसिटी अलोंग लिखो माइनस वाई, लिख दिया। वेलोसिटी इक्वल टू क्या लिखा, वी बराबर minus V naught J minus.
V equal to V naught, कुछ भी वैल्यू रहे, न्यूमेरिकल वैल्यू इसकी कुछ भी रहे तो जे, ओके, क्या साइन लगा था, माइनस, और क्या और क्या था, एक लिस्ट बनाओ वहाँ पर। हाँ बहुत टेक्निकल क्वेश्चन बेटा आएगा यहाँ पर, अच्छी तरह से क्लियर हो ले, ठीक। अब अपना लेकर के अपने बना कर कुछ समझो इसको, तो मेरे तरफ वेलोसिटी होती, हाँ, और चलो अब क्या था फिर देखो, हाँ अब बी किधर है देखो, जेड किधर है, जेड किधर है ऊपर, जेड किधर है ऊपर, है ना। तो एक सेट बनाओ, क्या संभव है, फिंगर वहाँ पे लगाकर फिर अपने मन से चेक करो। तो अच्छा नीचे क्या है, बी है ना, बी। अब लिखो बी किधर संभव है देखना, तो आ जाओ कहीं और ले लें, हाँ चलो यहीं पे लेते हैं, P100 physics, ओके। चलो अब लिखो बी बराबर, तो माइनस बी नॉट क्या आया है, के। तो क्या चूज किया आपने, अब देखिए तो क्या लिस्ट मिला हमको, ओके राइट देयर, एक लिस्ट बनाओ, E equal to E naught I, E equal to E naught I, तो B equal to B naught K and V equal to V naught J. Is this, in this situation F net will be zero, surely will be zero. There are, mind there, there are both fields are present. In this situation both fields are present, there is electric field also, there is magnetic field also, but the net force is zero under this situation. अब again the come on the point, क्या कोई दूसरी लिस्ट भी बन सकती थी इसकी, क्या इसकी कोई दूसरी लिस्ट भी बन सकती थी, आइए दिखाते हैं। हाँ दूसरा बनाओ जल्दी, दूसरा कौन सा बनेगा भाई, चलिए ऐसे ले लो। हाँ डायरेक्शन याद है ना आपको, डायरेक्शन किधर में आना है बेटा, इधर क्या है माइनस एक्स, इधर क्या है प्लस एक्स, तुम्हारी तरफ क्या माने थे वाई, अपनी तरफ क्या माने हैं माइनस वाई हो गया, मानना क्या माइनस वाई ऑटोमेटिक होगा ही, माइनस वाई, ओके। जेड किधर है ऊपर, नीचे क्या है माइनस जेड। अब इस फिंगर को मैं घुमाता हूँ, देखना ये नहीं बदलना चाहिए, ये मेरा माइनस एक्स पे रहना चाहिए। चलो आ, हाँ 90 बना लो भाई ठीक से, ज़बरदस्त 90। देखो अभी भी ये वही है, means this condition will also possible. जल्दी सेट बनाओ, जल्दी लिखो, अब फिर से लिखो। अगला सेट क्या बनेगा, अब इसी में से कोई ये सेट दिया रहेगा तो उनको निशान मारना होगा, इसमें से कोई ये सेट रहेगा, एक बार एक को प्लस, देखो यहाँ पर बी और बी को माइनस माइनस किया हूँ ना, तो इस, इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है यार। अब ऐसे ही किसी दोनों को प्लस कर देगा, किसी को प्लस कर देगा, एक को माइनस कर देगा, और चार ऑप्शन बना देगा और कहेगा कि विच वन इज करेक्ट, तो जो अच्छा लगेगा मारना देख करके। <laughs> हाँ समझ लो ठीक से, चलो हाँ हो गया। चलो ये देखो एफ एम तो अभी उधर ही है मेरा, और बी भी, आ, बी हमारा तुम्हारी तरफ हो गया। अगला सेट क्या बना, जल्दी लिखो लिखो लिखो।
क्या लिखोगे? बी बराबर, अब इसको बी बराबर देखो, B equal to B naught J कर दिए, B equal to B naught Z J, B equal to B naught J, J means Y, तुम्हारी तरफ देखो बी हो गया। और वेलोसिटी क्या लिखोगे? वेलोसिटी लिखिए बी इक्वल टू, अभी नीचे है, B equal to V naught minus K, है ना, लिख लिया? हाँ लिखो जल्दी। वेलोसिटी बराबर वी नॉट माइनस के, हो गया, ये बोला है आपको। और फिर वेलोसिटी, वेलोसिटी देखो E equal to E naught, ये तो रहेगा ही वैसे ही जहाँ है। चलो अब वी को क्या बोला हूँ, V equal to V naught, हाँ अब बोलो क्या था, वी किधर डाउनवर्ड था, तो downward means minus K. This is also possible. हाँ अब आइए, क्या कुछ और संभव है? चलिए आइए देखते हैं। रोटेट कर दीजिए इसको। एफ एम की दिशा में कोई परिवर्तन नहीं हुआ, एफ एम की दिशा में कोई परिवर्तन नहीं हुआ, लेकिन बी ऊपर हो गया, बी ऊपर हो गया, हुआ, देखिए बी ऊपर हो गया है ना, बी ऊपर, और ये क्या हुआ आपकी तरफ क्या है, वेलोसिटी, तो वेलोसिटी आपकी तरफ और बी ऊपर, ये भी पॉसिबल है, यानी कि दोनों प्लस रहे तभी संभव है, दोनों प्लस हो तो जहां वहां पर दोनों माइनस आए हुए थे, यहां पर क्या कर दें, अब ले, लिख चुके हो ना, चलो अब इसको हम इसी पर यहीं पे प्लस कर देता हूँ, ए प्लस कर दें और ए प्लस कर दें, दिस इज आल्सो पॉसिबल। देखिए क्या और कुछ संभव है, चेक करिए। हाँ हाँ यस, देखिए ध्यान दीजिए, ये वही रहना चाहिए, मीन्स ऐसे ना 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 ना, ये लगा, हाथ ही लगाना पड़ेगा, चाक से नहीं होगा। हाँ बेटा देखो ये भी संभव है, नो देखो इधर ओके ओके, कहाँ गया फोर्स, इधर हमको चाहिए ना बेटा, हाँ यह कमन है, ऐसे घुमा दीजिए अब, हाँ ठीक, ओके फर्स्ट क्लास, ऐसे ए भी संभव है, बी किधर, minus Y, B minus Y, B minus Y, B minus हो जाएगा और ये प्लस के हो जाए, बी माइनस हो जाए, ए प्लस के हो जाए, मीन्स ठीक इसी का उल्टा, ये भी संभव है। B equal to, B equal to B naught J minus हो जाए, और, और क्या रहे, V equal to V naught K, ये भी संभव है। और ई जहाँ है तो वही है, उसी के रेफरेंस में तो हम लोग बोल रहे हैं। अब जा देखिएगा, अब बस इतना ही संभव, इसके बाद अब कुछ होगा नहीं। सभी जो भी संभव है सब हम लोगों ने लिख दिया। एक पहले वहाँ था, एक दो हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया। ये चार सेट ही संभव हैं, ये चार, चार सेट संभव हैं। क्या होने के लिए? इस कंडीशन को फुलफिल करने के लिए चार सेट संभव थे। अब देख रहे होंगे कि इन चारों सेट में एक बात तो क्लियर है कि electric field और magnetic field को जैसा कंपेयर कर लेते हैं। Electric field जब हो रही है आई पर, तो यह फील्ड हो रही है जे पर। इस सेट में देख लीजिए, यहाँ भी देखिए, कहीं पर भी देखिए। चलिए, electric field है आई यानी कि एक्स पर, तो बी है माइनस एक्स पर, जे पर। यहाँ पर भी देख लीजिए, मीन्स कि माइनस, माइनस वाई पर और प्लस एक्स पर, यहाँ भी देख लीजिए। यानी कि यहाँ पर भी दोनों के बीच का थीटा का मान 90 डिग्री ही हुआ। यहाँ पर भी दोनों के बीच की वैल्यू यदि हम देखें तो ये 90 डिग्री ही हुआ। यहाँ पर यह देखिए, यहाँ पर, यहाँ पर भी दोनों के बीच का एंगल ना 90 डिग्री ही हुआ। अब सवाल हुआ क्या कि ये चार, चार तरह से तो लिख सकते हैं, लेकिन चारों का मेन पॉइंट तो एक है, क्या कि दोनों फील्ड हमेशा 90 डिग्री पर होनी चाहिए, पक्का, फर्स्ट क्लास। तो इतना ही सीखने के लिए इतना मेहनत, हाँ इतनी मेहनत क्यों? इसलिए कि ऐसे वो चार सेट बना के देगा ही, इसको अलग कर देगा, इसको क्वेश्चन के में दे देगा, electric field को क्वेश्चन में दे देगा, और बाकी जो है बी और वी और बी और वी का डायरेक्शन चार ऑप्शन बनाएगा। यही चार ऑप्शन बन के आएँगे ए बी सी डी। और कहाँ पर क्या होगा अब जा देखिएगा, होगा कहाँ पर। अब जैसे मान लो कि यहाँ पर देखिए ना, बी माइनस है और यहाँ पर बी माइनस है और यह वी देखें के पर, ये दोनों माइनस माइनस कर दिया, गलत हो गया। या इसको प्लस कर दिया, इसको माइनस कर दिया, मीन्स इन चारों ऑप्शन में से कुछ चेंज कर देगा, बन जाएगा आपका क्वेश्चन बना देगा, हो गया। अब लगाइए तो एक्सपर्ट हो लीजिए तुरंत, मजा आ गया। ओके, फर्स्ट क्लास। क्या पढ़ रहा है? क्या physics? धुनाई हो रही physics की तो हो रही धुनाई, मैं पूछा हूँ क्या पढ़ रहा है, तो physics तो धुनाई हो रही है। पढ़ क्या रहे हैं? P100 physics magnetic effect of current part 9 पढ़ रहे हैं। ओके चलो आगे आ जाओ। हाँ बेटा, ये है हम लोग का lorentz force। अब जा देख रहे हैं तो एक बार देखना कि यहाँ पर अब सवाल हुआ कि बात हम लोग पीछे अभी जब स्टार्ट हुआ है तो वहाँ पर, हाँ ये अच्छी तरह से नोट कर लिए होंगे ना, मुझे पूरा यकीन है कि सबका अच्छी तरह से नोट हो गया होगा, सबका तैयार हो गया होगा और चारों सेट तैयार होंगे, चारों सेट तैयार होंगे, ये हम आपसे पूछेंगे। क्लियर? ये चार सेट तैयार की कब कब ऐसा हो सकता है। अब आ जाइए आगे, चलिए अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं। अब देखो बेटा और आगे यहाँ पे क्या है। अब हम लोगों ने पाया, अभी अभी पाया कि V बराबर होता है E upon B, only comes on the numerical value now. तो डायरेक्शन तो क्लियर हो गया। क्या हुआ, डायरेक्शन तो क्लियर हुआ कि V बराबर यहाँ पे क्या आया था, माइनस आया था। कहाँ से आया था, यानी कि फोर्स, यानी कि ये माइनस किसके लिए आया था, ये माइनस आया था एफ एम बराबर माइनस एफ ई, तो एफ नेट बराबर जीरो। क्लियर? अरे हाँ बोलो यार। ओके कमान, आप जरा देखना, V की न्यूमेरिकल वैल्यू आपने निकाल दिया E इक्वल टू बी, E का कुछ वैल्यू मान रख दो, इसका कुछ मान लगो, ये किसके बराबर आ गया, यहाँ पर कुछ आ गई न्यूमेरिकल वैल्यू आ गई, आ गई जी। तो E बाई बी की न्यूमेरिकल वैल्यू आ गई। अरे हाँ बोलो, चलो अब चलो भाई, यहाँ न्यूमेरिकल वैल्यू आई, मीन्स क्या, मीन्स कि वही charge particle without deflection move करेगा जिसका मान इतना होगा, क्योंकि एफ नेट जीरो है। इसका मतलब ये हुआ कि जो वेलोसिटी उसको शुरू में टी बराबर जीरो पर दी गई, जिस दिशा में दी गई, वह उसी दिशा में उसी स्पीड से चलता जाएगा। तो this is the velocity selector, principle of, principle of velocity selector means ये वाला। और देखो आप, इससे कम v less than v one और v greater than v one, और नो v गेट v या कुछ मान लिया जाए, नाम दे दिया जाए, v डैश नाम दे दिया जाए कोई, तो v डैश हमारी वेलोसिटी है, तो v dash greater less than v और v dash greater than v ना, ये क्या हो जाएंगे, deflected, deflected. And this velocity, these particles, these particles which has velocity, velocity E बटा B, these particles ha-, which has velocity E by B will क्या, will passes without, without deflection, without deflection, क्लियर हो गया? क्या पढ़ रहे हो? Physics, कमान। ए ये वाला देखो, v बराबर ई बाई बी, तो v equal to E by B, clear. अब ये को जो भी न्यूमेरिकल वैल्यू आए, अभी हम लोगों ने एग्जाम्पल लिया था two into ten power six metre per second, suppose कर लो वही वैल्यू है, तो two into ten, two into ten to the power six metre per second. अब ये क्या करेगा, without deflection will be pass. तो अब देखो जरा सा, वहाँ पर electric field भी है, वहाँ पर magnetic field भी है, लेकिन फिर भी बिना किसी दिशा में डिफ्लेक्ट हुए स्ट्रेट पास करेगा ये वाला, जिसकी न्यूमेरिकल वैल्यू ये होगी, तो वेलोसिटी सेलेक्टर हो गया। और जिसकी वेलोसिटी इससे कम होगी वो अभी डिफ्लेक्ट, और जिसकी वेलोसिटी से ज़्यादा होगी वो भी डिफ्लेक्ट। क्लियर? आ जाओ। तो ये था पॉइंट हम लोगों का, Lorentz force and use of the Lorentz force. Clear? पक्का मजा आ गया? हाँ, physics की धुनाई। चलो आगे बढ़ते हैं और अब आ जाइए cyclotron. Cyclotron, तो question, cyclotron is the most important part, cyclotron is the most important point, most important part, and this is the most important for board examination also. जिन बच्चों को बोर्ड का एग्जाम देना हो और आप P100 physics पर हो, यदि लकी होंगे तभी P100 physics देख रहे होंगे, अदरवाइज नहीं। <laughs> पक्का यदि लक होगा, लकी होंगे तो P100 physics आपको कोई न कोई बता दिया होगा और आप देख रहे होंगे अभी नया चैनल है, इसको हाँ, इंडिया लेवल, फिर इसको ग्लोबल स्तर पे ले जाना है बेटा। तो यस, तो या तो हाँ, तो क्या करना होता है, सब्सक्राइब तुरंत करिए, पहला काम करिए, पढ़ने पहले सब्सक्राइब करिए। देखिए किए हो कि नहीं <laughs> किए हो, ओके चलो, नहीं किए हो तो तुरंत करो, कर दिया, चलो ठीक, फर्स्ट क्लास, अब तुम अच्छे बच्चे हो। <laughs> कर दिया, चलो अब इसको शेयर करो, share to your friends, friend circle, कर दिया, फैमिली में शेयर कर दो, कर दिया, सबको बोल दिया कि इसको शेयर करिए, सबको बोलो कि सब्सक्राइब करिए, तुरंत करो, पहले तब पढ़ो आगे। हाँ कर दिया, चलो ठीक, ओके फर्स्ट क्लास। हाँ P100 physics, तो बेटा आप लकी है तो पढ़ रहे हो ना, ठीक है, ओके कमान, तो आ जाओ। तो अब हम लोग का टॉपिक क्या बेटा, cyclotron. तो यदि आप बोर्ड के स्टूडेंट हो तो most important point of, uh, this cyclotron, और नीट देना है तो जानते ही हो क्या हाल है cyclotron की, जरूर आता है क्वेश्चन। तो नीट आईआईटी के स्टूडेंट हो तो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, यानी कि सबको बहुत केयरफुल होकर पढ़ना, जो आगे मैं टॉपिक लेने जा रहा हूँ, ठीक, कमान। हाँ जी हाँ, देखो यार ये पॉइंट तो बोल ही गया यार, नाम ही हाँ नाम ही भूल गया, कौन सा नाम, किसका नाम भूल गया, कुछ नहीं। Electric field अभी अभी जो पूरा हुआ है शब्द यूज कर ले वहाँ पे। अभी electric field और magnetic field जो आई है ना, तो कितना डिग्री का एंगल था दोनों के बीच में? सभी केस में कितने डिग्री का एंगल था? 90 90 90, यही था ना हर जगह, 90 पाए हो ना। तो इसीलिए कहते हैं इसको क्रॉस्ड फील्ड बोलते हैं बेटा, बस और कुछ नहीं। लिख दो वहीं पर कि क्रॉस्ड फील्ड, मान लो अभी यही थोड़ा सा याद रहेगा, लिखे रहोगे तो याद रहेगा ना, कुछ मिस ना हो। तो क्रॉस्ड फील्ड यानी कि क्रॉस फील्ड मीन्स क्या बेटा, ई एंड बी हर हाल में क्या होने चाहिए, crossed field E and B, ये दोनों दूसरे को क्रॉस्ड होना चाहिए। मीन्स क्या, मीन्स कि दोनों के बीच का ना जो थीटा की वैल्यू है वह 90 डिग्री होना चाहिए। मीन्स क्या, मीन्स दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होनी चाहिए। यह ई हो तो ये बी होनी चाहिए, ये 90 डिग्री, ओके, इसे कहते हैं क्रॉस फील्ड। यानी कि जो भी बराबर, जो हमारा v का इक्वेशन आया है ई बटा बी माइनस में ना, जो इक्वेशन आया हमारा बेटा, या न्यूमेरिकल वैल्यू का है, तो v बराबर ई अपान बी, ये कब आया है, क्रॉस फील्ड होने पर आया है ना। तो क्या कहोगे, नाम वहाँ पर दिया गया है क्रॉस फील्ड, यानी दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो, बस और नहीं कुछ, ठीक। अब चलो अभी स्टार्ट किया जाए बेटा, आ, स्टार्ट किया जाए क्या, cyclotron, थोड़ा बड़ी हेडिंग है ना, और अच्छी तरह से समझिए इसको। चलो हाँ आ जाओ। तो पॉइंट है हम लोगों का cyclotron, ठीक। तो लाइट चला गया, अच्छा तब लाइट चला गया तो क्या किया जाए, हाँ तो लाइट चला गया तो ब्रेक लिया जाए क्या, ब्रेक लिया जाए कि ठीक है चलेगा, आ, ठीक है ना, चलो ठीक है अभी आ जाएगा, हाँ आ जाओ, ओके कम ऑन। तो कम ऑन द पॉइंट्स लिखो हेडिंग cyclotron, cyclotron, ओके क्या है cyclotron, आइए देखा जाए cyclotron क्या है बेटा। तो दिस इज, तो एक लाइन पहले लिखो, एक लाइन लिखे कि this is a simple technique, मैं लिख दूं, चलो मैं लिख देता हूं, हाँ लिखिए मेरे साथ, मैं बोल रहा हूं, लिखिए this is a simple, simple technique, technique to, to accelerate, to accelerates charge, positive charge कर दीजिएगा, पॉजिटिव चार्ज particles और या और पॉजिटिव, पॉजिटिव चार्ज आयंस ना। तो क्या कह रहा है कि this is a simple technique to accelerates positive charge particles, accelerate करना, एक्सेलरेट करना, तो to accelerates positive charge particles और पॉजिटिव चार्ज आयंस। तो या तो पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल्स हो या नहीं तो फिर क्या हो, पॉजिटिव चार्ज आयंस हो, तो उनको एक्सेलरेट करता है। ये हम लोग इसी पर्पस के लिए यूज करते हैं। क्लियर? अच्छा, अब इसको तो एक दूसरे शब्दों में लिख दो थोड़ा सा, क्या कि to, to get highly, highly energetic, highly energetic ना पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल्स और आयंस और पॉजिटिव चार्ज आयंस, किस लिए? For experimental purpose, for experimental purpose, for experimental purpose. Okay, और हो गया बेटा सिंपल इंट्रोडक्शन। हाँ, इसमें लाइट नहीं है। <laughs> हाँ चलो ठीक है, लेकिन ब्रेक नहीं करें बीच में। हाँ बेटा, तो cyclotron, तो क्या है बेटा cyclotron? ओके क्लियर हो? तो cyclotron, this is a simple technique to accelerates positive charge particles और positive charge ions to get highly energetic positive charge particles और positive charge ions for experimental purpose. Clear? First class, ठीक। हाँ, अब ये cyclotron बनाया किसने, है ना? तो चलिए एक नाम लिख दीजिए वहां पर, हेनरी Lorentz. वही हेनरी जो यूनिट है, हेनरी Lorentz. और कब बनाया था इसको? 1932। तो 1932 में हेनरी Lorentz नामक साइंटिस्ट ने cyclotron को बनाया था। इसका उद्देश्य क्या रहा बनाने का, क्यों बनाया, क्या, क्या चाहते थे इससे, ये चीज़ हम इससे प्राप्त करते हैं। तैयार? आगे बढ़िए। क्या इससे नेगेटिव चार्ज पार्टिकल नहीं यूज कर सकते हैं? दिक्कत क्या, दिक्कत क्या? <laughs> कर सकते नहीं कर सकते।
सोच के बोलो, जल्दी बोलो। हाँ सोचो, कर सकते हैं कि नहीं? कर सकते हैं, यस नो में आंसर। कर सकते हैं कि नहीं? नेगेटिवली कर लें तो क्या प्रॉब्लम है? कर सकते हैं कि नहीं? आगे पॉजिटिव लिखा हुआ है तो कोई रिस्ट्रिक्शन है क्या कि हाँ पॉजिटिव ही रहेगा नेगेटिव नहीं रहेगा? पक्का <laughs> केवल पॉजिटिव रहेगा, नेगेटिव नहीं रहेगा। जानते हो क्यों? नेगेटिव में फिर फोर्स ठीक उल्टे डायरेक्शन में लगेगा, है ना, उल्टे रिवर्स डायरेक्शन में लगेगा। और रिवर्स डायरेक्शन में लगेगा तो फिर क्या होगा? रिवर्स डायरेक्शन में लगेगा तो फिर क्या होगा? अरे भाई क्या होगा, आउटवर्ड जाएगा और क्या होगा? आउटवर्ड मीन्स, अब देखो इसमें होगा क्या, अभी मैकेनिज्म मैं समझा रहा हूँ आगे। तो चार्ज पार्टिकल, हाँ लाइट आ गई, ओके फर्स्ट क्लास, हाँ अब चलेगा, हाँ चलो, हाँ चलो, ओके कम ऑन। तो माइंड, पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल जो था ना, हमने उसको सेंटर पे रखा था, हमको सेंटर पे ही रखते ही है इसमें cyclotron के अंदर, तो सेंटर पे रखोगे और सेंटर से वह रिवॉल्व करता हुआ कैसे भी आ जा रहा, मैकेनिज्म अभी आने जा रहा सामने, तो रिवॉल्व करता हुआ आउटर एक स्पाइरल पाथ फॉलो करेगा। कैसे करता मैं अभी आगे समझा रहा हूँ। स्पाइरल पाथ फॉलो करेगा ना, स्पाइरल पाथ फॉलो करेगा, बाहर निकलेगा होल से, और उल्टा हो जाएगा तब क्या करेगा, तो ना रिवॉल्व करने के लिए सेंट्रीपिटल फोर्स जो मिल रहा है सर्कुलर मोशन कराने के लिए, दिशा बदल दोगे तो फोर्स ही बदल जाएगा, बाहर हो जाएगा। तो होना है सर्कुलर मोशन, कहाँ होगा सर्कुलर मोशन? जब बाहर चला जाएगा तो जा करके बाहर निकल जाएगा ना, बाहर जाना शुरू कर देगा, तो सर्कुलर मोशन नहीं, सर्कुलर मोशन नहीं करेगा ना, फोर्स उल्टा हो जाएगा तो। तो पहली बात है, हाँ विशेष टेक्निक वाला यूज़ किया जाए तभी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन यदि आंसर देना हो हमको कि कर सकते हैं नहीं, तो कहेंगे सीधे कहेंगे नहीं कर सकते। जो सिंपल वे में हमारा cyclotron है हम उसको नहीं कर सकते, पहली बात। दूसरी बात क्या, दूसरी बात भाई, अब एक बात और बताओ, इलेक्ट्रॉन को हम यूज कर सकते हैं कि नहीं ना? इलेक्ट्रॉन कैन नॉट, बोलो, हाँ अच्छा कैन नॉट तो लगा दिया था भाई, बोलो क्या, electron can not accelerates, electron can not accelerates, यानी कि इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेट नहीं करा सकते, इलेक्ट्रॉन को हम एक्सेलरेट नहीं करा सकते। क्यों भाई, कराएँगे तो क्या दिक्कत होगी, कहाँ प्रॉब्लम आगे जा रही है? अब प्रॉब्लम ये आ जा रही है कि इलेक्ट्रॉन सीधे डायरेक्ट दो लाइन लिख दो कि इलेक्ट्रॉन का मास बहुत ही कम है। पहली बात है कि इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज पार्टिकल है ना, तो विशेष व्यवस्था करनी पड़ेगी इसके लिए, इसको एक्सेलरेट कराने के लिए। जो हमारा सिंपल cyclotron है हम उसमें इसको यूज नहीं कर सकते। अब यहाँ दो रीजन आते हैं। पहली बात है कि नेगेटिव चार्ज पार्टिकल है, अच्छा, और दूसरी बात क्या है, दूसरी बात, दूसरी बात यह है कि इसका मास बहुत ही कम है। तो जब मास बहुत ही कम है तो जो Kinetic energy आएगी, मास बहुत ही कम है तो जो Kinetic energy आएगी उसकी वेलोसिटी बहुत ज़्यादा होगी, जिनका मास हैवी होता है उनके वेलोसिटी कम होती है, जिनका मास कम होगा, क्यों अभी बता रहा हूँ, आर बराबर अभी आ, देखोगे कि नहीं पीछे पढ़ तो चुके हो, आर बराबर एम वी, जो सर्कुलर मोशन होता है आर बराबर एम वी बाई क्यू बी आता है ना, तो एम वी क्या हुआ, एम छोटा हुआ तो वी का मान बढ़ जाना है ना, वेलोसिटी ज़्यादा हो जाएगी। मास इसका बहुत ही कम है, वेलोसिटी बहुत ज़्यादा होगी। अब वेलोसिटी जब बहुत ज़्यादा होगी तो वह स्पीड के ऑर्डर में चली जाएगी। स्पीड के ऑर्डर का इन द सेंस कि टेन पावर सिक्स से ज़्यादा वेलोसिटी यानी शुरू हो जानी है, यानी कि वो, आ, लाइट की वेलोसिटी के नियर अबाउट पहुंचने लगेगी। अच्छा, जब वहाँ पहुँचने लगेगी तो पढ़े होंगे आप Einstein special theory of relativity, तो इस Einstein special theory of relativity से क्या होना शुरू हो जाएगा, Einstein special theory of relativity से क्या शुरू होना हो जाएगा, जब वेलोसिटी बहुत ही ज़्यादा हो जाती है, यानी कि जब वह टेन पावर सिक्स से ऊपर जाना शुरू हो जाती है वेलोसिटी, ओके, तब Einstein special theory of relativity के अनुसार इलेक्ट्रॉन का मास देखे होंगे कि एटम में इलेक्ट्रॉन जब चारों तरफ हम लोग प्रूफ करते हैं, एटॉमिक स्ट्रक्चर में पढ़ते हैं, तो वहाँ पर वी की value two into ten power six metre per second आती है। टेन पावर सिक्स की ऑर्डर क्या आती है वेलोसिटी, और two into ten power six metre per second velocity होती है। अब डिफरेंट ऑर्बिट में डिफरेंट होगी, लेकिन ऑर्डर यही रहेगा टेन पावर सिक्स। तब क्या होगा, तो इस हाई वेलोसिटी पर स्पीड ऑफ लाइट तीन गुणे दस पर आठ मीटर पर second, three into ten power eight metre per second, तो इस हाई वेलोसिटी पर क्या होने लगता है, मास जानते हो हाँ, कौन सा रिलेशन, मास इस, आ, रिलेटिविस्टिक मास, तो पढ़े हैं आप स्पेस, आ, पढ़े हैं कहाँ, electric field में, वीडियो में electric field and potential part one या पार्ट टू में पढ़े होंगे। तो क्या आता है रिलेटिविस्टिक मास, एम बराबर M naught upon under root one minus one minus V square upon C square. तो देखो, तो मास क्या होने लगता है, मास इन्फिनिटी के तरफ टेंड होने लगता है, यानी कि मास इनफाइनाइट होने लग-, लगता है, मास इनफाइनाइट होने लगता है उसकी। क्लियर? तो यह रीजन है कि हम उसको यूज नहीं कर पाते। अच्छा, और क्या हुआ, यानी कि यह, यानी कि इलेक्ट्रॉन इतनी ज़्यादा वेलोसिटी, इतना ज़्यादा वेलोसिटी ऑब्टेन कर लेगा, क्लियर, कि और फोर्स उस पर इतना अधिक होगा कि किसी यूनिडायरेक्शनल में वो क्या हो जाएगा, फोर्स के कारण वो फ्लाई अवे और जा करके दीवार से, यानी कि जो उसकी वॉल होगी cyclotron की, जाके टकरा जाएगा। तो इसलिए हम इलेक्ट्रॉन को यूज नहीं, तो सीधा आंसर हम इलेक्ट्रॉन को यूज नहीं कर सकते। ओके, अब आ जाओ आगे। हाँ, अगला पॉइंट cyclotron, एक बार फिर से सुनिए, हेनरी Lorentz 1932, क्या करने के लिए, क्या करने के लिए, पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल्स को क्या करने के लिए, टू गेट हाईली ना energetic charge particles, clear, positive charge ion हो, किसके लिए, एक्सपेरिमेंट करने के लिए, electron can not be use. Okay, अब आगे आ जाइए, अगला पॉइंट अब इसका कंस्ट्रक्शन, इसकी फील्ड और इसकी वर्किंग, इसका कंस्ट्रक्शन कैसे है, इसकी फील्ड कैसे होती है, ये वर्क कैसे करता है, आइए सारी बातों को देखते हैं। हाँ, तो इसमें कंस्ट्रक्शन लिख दीजिए, कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन एंड वर्किंग, यह बना कैसे होता है ना, ये बना कैसे होता है और काम कैसे करता है। चलिए तो आ जाइए इस पर, पहले बना दीजिए। हाँ, एक लाइन लिखिए कि इट हैज, इट हैज, हाँ क्या है भाई, two D, D, D double E S, इसमें दो डी होते हैं, डीज मीन्स टू डीज होते हैं इसमें, और क्या D one and D two होते हैं। हाँ पहले बना दूं मैं इसको, cyclotron, ओके, दो पार्ट कर दीजिए इसका ना, एक सर्किल बना करके इसका दो पार्ट कर दीजिए, बना दिया। ये खाली डिब्बा होता है, हम्म, ये डी, एक डी ये हो गया, ये डी ये हो गया, और ये दूसरा डी है, ये दूसरा डी, ये है डी वन, ये है डी टू, हो गया। चलिए, हाँ जानते हो, जानते हो कैसा होता है ये जो क्या, अरे जो टिफ़िन लाते हो ना <laughs> जो डेली टिफ़िन लाते हो, टिफ़िन जिसमें रखते हो गोल वाला डिब्बा छोटा सा ना, हाँ तो बस वही है, उसको आधा कर दो, करो आधा, बीच काटो आधा। अरे जो तुम्हारी टिफ़िन है ना, चाहे प्लास्टिक हो चाहे लोहे वाली हो स्टील वाली हो, काटो उसको ना आधा, बीच में से काटो ना, काट दिए, अरे मान लो काट लिए भाई, चलो काट दिए, चलो पैक करो उसको, जो कटा हुआ भाग है उसको पैक कर दो। हाँ कवर से डिब्बा बंद रहे, पूरा बंद ही रहे, पूरा डिब्बा तुम्हारा गोल वाला जो डिब्बा है ना तुम्हारा टिफिन वाला, उसको आधा कर दो, कर दिया, आधा करके उसे काट, काट दो, आ, वो पैक कर दो, पैक कर दिया, इधर से भी पैक कर दो, पैक कर दिया, बस हो गया, दो, दो डी हो गए। हम्म, ऊपर से पैक है, जो कटा हुआ है इसको ना पैक करना है, ये वाला देखो, ये नहीं, अरे ऊपर वाला डिब्बा पैक किया, ढक्कन बंद है ना, हाँ आधा काट दिया, ढक्कन बंद है, बस देखो अंदर खाली रहेगा ना, ये जगह स्पेस खाली है ना, हाँ यही तो मेन है। इसमें भी ऐसे होगा ना, तो डायग्राम बना रहे हो तो इसलिए इसमें भी, इसमें भी तो ना ऐसे देखो, इसमें भी ऐसे रहेगा ना। चलो ये भी बना दे क्या, चलो देखो ये भी ऐसे होगा, हाँ यहाँ जाके मिल जाएगा। हाँ चलो फिलहाल ओके, कंस्ट्रक्शन समझ में आ गया, वही टिफिन वाला डिब्बा है। आ जाओ, तो बहुत बड़ा अपरेटस है बेटा ये, एक्सपेरिमेंटल, जहाँ पर बड़े बड़ी लेबोरेटरीज हैं, ये केवल वहाँ पर है ना, ये छोटा मोटा एक्सपेरिमेंट नहीं है, बड़ी बड़ी लेबोरेटरीज यहाँ पर हैं इंडिया में, पूरे विश्व में, वहाँ है ये cyclotron. हाँ अब चलिए आ जाओ, आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पर एक, हाँ अब जल्दी फास्ट साथ जल्दी फिनिश किया जाए इसको। चलो इन दोनों डी के बीच में, यह है डी वन, यह है डी टू, दोनों के बीच में एक हाई वोल्टेज, आ, एक हाई वोल्टेज ऑसिलेटर लगा होता है बेटा, हाई वोल्टेज प्रोड्यूस करता है ऑसिलेटर एक लगा दो, ऐसे ऐसे कर दो, साइन कर बना दो। यहाँ पे क्या है, यहाँ पर लिख देना, एरो लगा के लिख दो यहाँ पे कि high voltage oscillator, high voltage oscillator लगा दो यहाँ पर। ये क्या, इसका काम क्या है, है कि नहीं, इसका काम क्या है, इसका काम है ये जो डी के बीच का स्पेस है ना बेटा, देखना ये, हाँ ये हटा दो बीच वाला जो डैश लगा हुआ, कोई दिक्कत नहीं समझाने के लिए आपको। हाँ चलो, ये बीच का जो स्पेस है ना, इसका काम है यहाँ पर हाई, देखना electric field लगाया है यह, किधर से किधर को, इधर से इधर को, इधर से इधर को, आ, आधा जब डी हो गया, आधा डी जब हो गया तो आधे में देखना, आधे में देखना, देख रहे हो, यानी कि आधा देखो सेंटर से, सेंटर से आधे हिस्से में इधर है और आधे हिस्से में इधर है, है कि नहीं। आ जाओ, और क्या है, और देखो अब यहाँ सेंटर है ना, एक खाली डिब्बे के अंदर है, देखना अब ये सेंटर है, सेंटर पे लिखो यस, सेंटर पे लिखो यस, लिख दिया, हाँ कॉपी बनाते जाओ सब कुछ, यहाँ पे लिखो यस। हाँ यस क्या है बेटा, लिखो कि source of charge particle और आयन ना, और या और प्रोटॉन और या और क्या, ड्यूटेरियम ना, ड्यूट्रॉन। मीन्स हमको जो चाहिए, सीधी सी बात, इसके अंदर एक होल होता है, इसके अंदर एक होल है और उस होल के अंदर वह चार्ज सोर्स है, मीन्स सोर्स। प्रोटॉन चाहिए तो प्रोटॉन का सोर्स है, ड्यूट्रॉन चाहिए तो ड्यूट्रॉन का है, लिथियम आयन चाहिए तो लिथियम आयन का है। यानी कि जो भी पॉजिटिव चार्ज चाहिए या प्रोटॉन चाहिए या आयन चाहिए, ये उसका सोर्स है। अब ऐसी वहाँ पर टेक्निक लगाते हैं, लगाई हुई होती है कि जब हमको ज़रूरत होती है स्विच ऑन करते हैं cyclotron का, तो आयन, एक आयन की ज़रूरत है तो एक आयन, एक आयन बाहर आ जाएगा, किसमें, स्पेस में आ जाएगा। इसमें देख रहे हो ना, इसमें बीच, बीच में स्पेस में electric field में आ जाएगा। तब क्या होगा, जब आएगा तो तुरंत क्या हुआ, अच्छी तरह समझना थियरी इसकी, फिर कभी लाइफ में भूले ना बेटा। देखो तो ज्यों ही एक प्लस, मान लो कि प्लस चार्ज है क्यों आया, आया निकला बाहर, आ, वहाँ पर इस दिशा में electric field थे, उस दिशा में electric field लगी हुई है, तो ज्यों ही यह निकला आयन तुरंत electric field लग गई। एफ बराबर अभी पढ़े हो lorentz force, तो एफ बराबर क्यू ई फोर्स आगे बढ़ गया, यानी यह चार्ज निकलते ही आगे मूव किया। देखो चार्ज निकला आगे मूव किया। अब जानते हो क्या है, तुम्हारी कॉपी है ना, कॉपी लो, कॉपी ले लिया, कॉपी में समझो कि cyclotron रखा है, कॉपी के ऊपर तुम्हारे कॉपी पर आपके cyclotron रखा हुआ है, ऐसे रखा है। अब magnetic field ऊपर है, सीधा ऊपर है magnetic field, सीधा ऊपर है magnetic field. हाँ तुम्हारी कॉपी से ऊपर जा रही है फील्ड। चलो तो ऊपर के लिए क्या दिखा दो बेटा, चलो मैं ऊपर के लिए यहाँ डॉट दिखा दूँ ना, ये डॉट दिखा दो। अब क्लियर हो गया ना, डॉट मीन्स इस प्लेन के, cyclotron के प्लेन के ऊपर है magnetic field, मीन्स बी किधर, अप, बी अप कर दूँ, डॉट भी दिखा दिया हूँ क्योंकि हम ऊपर डॉट से दिखाया जाता ना बेटा, तो हम दिखा दे रहे हैं प्लेन पर ऊपर डॉट बना दिया दो जगह समझने के लिए अपने। ठीक हो गए, क्लियर हो गया बेटा, आ जाओ। अब इसके बाद क्या हुआ जानते हो, जल्दी बोलो क्या जानते हो। चलो अंदर यदि एयर रहेगा, डिब्बा वही टिफिन वाला जो डिब्बा तो बताया काटे हो, तो अंदर जब एयर रहेगा ना, अब ऊपर से तो सब पैक होगा, ऊपर से तो पूरा पैक रहेगा, अंदर मशीन है ये, ऊपर से तो सब पैक है, तो अंदर उसके दोनों डी के बीच, यानी दोनों पार्ट डिब्बे के जो पार्ट हैं, यानी दोनों डी, डी वन और डी टू हैं, तो इसके अंदर किसी भी डी में यदि एयर रहेगी तो क्या होगा, एयर रहेगा तो क्या होगा, इतना हाईली एनर्जेटिक प्रोटॉन है, आयनाइजेशन स्टार्ट हो जाएगा उसको, एयर होगा, और जाकर उस पर एयर के मालिक्यूल से रैपिड कोलिजन होगा तो और ज़्यादा आयन उत्पन्न हो जाएंगे वहाँ पर, नेगेटिव भी होंगे पॉजिटिव भी होंगे।
होंगे। अच्छा, अब दूसरे हम, हमको एनर्जी के लिए हम तो, हमको हाई एनर्जी का तो चाहिए पॉजिटिव चार्ज, पता चला कि वो टक्कर खा करके वहीं पर एनर्जी अपनी लॉस कर रहा है, यानी क्या करना होगा, क्या करना होगा, इसको अंदर डी के अंदर, दोनों डी के अंदर, both D's, both D's has to, both D जैसे कर दो, both D's evacuated, both D's has, uh, both D's evacuated means, uh, means क्या, इवैक्यूएटेड मीन्स क्या, वैक्यूम। और कितने का वैक्यूम, कितना प्रेशर करना है, देखो ध्यान से ना, pressure P should be ten to power minus six millimetre of H G, okay mercury, इतना इवैक्यूएशन क्रिएट करना वहां पे अंदर। क्यों, व्हाट इज द रीजन, अभी अभी समझाया। यदि गैस होगी उसका आयनाइजेशन स्टार्ट हो जाएगा, नेगेटिव पार्टिकल बहुत सारे आयन प्रोड्यूस हो जाएंगे, और जो पार्टिकल जो हमको चाहिए, जिसको हमने विशेष व्यवस्था से हम जाना यहाँ पर इंटर कराया, उसकी Kinetic energy लॉस होने लगेगी कोलिजन के द्वारा, रैपिड कोलिजन होगा। तो इसलिए जरूरत किसी पड़ रही है, जरूरत किसी पड़ी, हाँ, इवैक्यूएशन की। अब बात रही कि इसका वोल्टेज कितना है ना, इसकी, इसकी फ्रीक्वेंसी, इसका वोल्टेज कितना बेटा, तो इसका वोल्टेज तो जितनी हमको electric field की ज़रूरत है, कोई फिक्स वैल्यू इसकी नहीं है, इसकी जितनी बेटा ज़रूरत होगी हम वोल्टेज क्या लेंगे, उतना ही उसका हम वोल्टेज लेंगे, क्लियर। और लेकिन वोल्टेज अप्रॉक्स, वोल्टेज अप्रॉक्स जो जनरली यूज़ किया जाता है, वो तो फिक्स वैल्यू नहीं है, जो जरूरत होगी वो लेंगे, लेकिन अप्रॉक्स जनरली हम, आ, एक्सपेरिमेंटल पर्पस के लिए क्या यूज़ करते हैं, तो वो वैल्यू लिख लो। तो यहाँ पर होना बेटा voltage, potential difference between two D's, तो पोटेंशियल लिखिए, potential difference between, between two D's, two D ना, डीज लिख दिया जाए, two D's, okay, ten to power five volt, ten power five volt चाहिए बेटा। और हाँ, और क्या चाहिए, फ्रीक्वेंसी। अब आगे लिखिए फ्रीक्वेंसी ना, तो ये हो गया। हाँ, और इसकी फ्रीक्वेंसी क्या होती है, जरा देखो फ्रीक्वेंसी की वैल्यू देखिए। चलो इधर आ जाओ, इधर लिखते हैं। हाँ, और फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी कितनी होती है, तो लिखिए कि न्यू, न्यू फ्रीक्वेंसी एन भी लिख सकते हैं, स्मॉल एन भी कर दें, न्यू कर दें, तो nu equal to five to ten ना into ten to the power, ten to the power fifteen hertz, ten to power fifteen hertz, ten to five, ten power fifteen है बेटा, टेन पावर सिक्स है ये। हाँ फिर से लिखिए यहाँ पर, एक बार फ्रीक्वेंसी कितनी बेटा, फिर से लिखिएगा, टेन टू फिफ्टीन, फाइव टू टेन, ऐसे लिखिए, फाइव टू टेन हो गया बेटा, यानी फाइव से लेकर टेन डिजिट होगी, और into ten to the power ना, टेन पावर सिक्स हर्ट्ज, फाइव हर्ट्ज या सिक्स हर्ट्ज के आसपास लगभग, ये अप्रॉक्स वैल्यू है, जितनी जरूरत होती है उतना यूज करते हैं, कोई फिक्स नहीं है। और एक बात और, अब फील्ड लगभग कितनी होती है, तो magnetic field बी की वैल्यू जो है ना, यहाँ बी लगाए हुए हैं, तो बी की वैल्यू होती है, देखिए बहुत ज़्यादा फील्ड होती है, वन पॉइंट सिक्स टेस्ला की फील्ड होती है। कितनी वैल्यू हुआ बेटा, वन पॉइंट सिक्स टेस्ला, क्लियर। तो हमारा ये वैल्यू, फ्रीक्वेंसी की वैल्यू फाइव से टेन, हाँ मैं फिफ्टीन तक अब इसको, इसको फिफ्टीन भी कर सकते हैं आप, फाइव से फिफ्टीन भी ले सकते हैं, into ten power six hertz यानी कि मेगा हर्ट्ज। आ, सीधे शब्दों में कहें तो ऐसे देखो फाइव टू फिफ्टीन मेगा हर्ट्ज कर दीजिए, ऐसे कर दिया तो ये तो ये वैल्यू हो गई। यहाँ वोल्टेज देख रहे हैं कितना है, टेन पावर फिफ्टीन हर्ट्ज का है, और अंदर प्रेशर कितना क्रिएट हुआ है, वैक्यूम में अप्रॉक्स वैक्यूम है हंड्रेड परसेंट, कितना ten power minus six millimetre of H G mercury. और क्या है, हाँ हो गया। अच्छा, और magnetic field कितनी है, B one point six into power, one point six, one नहीं, वन पॉइंट सिक्स टेस्ला। ये सारे डाटा है। क्या पढ़ रहे हो? <laughs> क्या पढ़ रहे हो? अरे बोलो ना यार, क्या पढ़ रहे हो? पढ़ने, हाँ धुनाई हो रही है किसकी? आज हम लोग धुनाई कर रहे हैं, cyclotron को धुन रहे हैं हम लोग। आज हम लोग धुने हैं किसको? lorentz force को धुनाई हुई और cyclotron की धुनाई हो रही है, ठीक। अब इसके बाद इनके ऊपर जितने भी न्यूमेरिकल्स बन सकते हैं, चाहे जैसे हो सकते हैं, आई आई टी नीट से लेकर के इंडिया का कोई भी एग्जाम ना। और बोर्ड वोर्ड क्या है, बोर्ड वोर्ड तो जो, आ, जो लड़के, आ, हाँ, जो लकी बच्चे हैं और जिनको बोर्ड देना है, चाहे इस साल देना है, चाहे अगले साल देना है, चाहे दो साल बाद देना है बोर्ड ना, तो उनके लिए तो कुछ भी नहीं, उनके लिए तो एग्जामिनर ही बेवकूफ़ बन जाएगा उनके सामने। <laughs> वो, वो ऐसी धुनाई कर देंगे, एग्जामिनर की ही धुनाई कर देंगे जो भी कुछ पूछेगा, ठीक। और नीट और आई टी के बच्चे भी ज़बरदस्त धुनाई कर देंगे एग्जामिनर का, हाँ, जो भी पूछेगा, कुछ भी पूछेगा, ठीक बेटा, क्या पूछेगा, <laughs> ठीक। हाँ, तो हम लोग कर रहे हैं yes P hundred physics, okay बेटा, कमान। हाँ मज़ा आ गया बेटा पढ़ाई में, खूब जम के। चलो सारे डाटा हो गए, अब आगे बढ़ा जाए, देख लो सारा। हाँ थोड़ा देर में शांत हो जाओ ना, ना बोलो <laughs> ताकि, ताकि तुम सब लिख लो। चलो ठीक है भाई, अब नहीं बोलेंगे, लिखो तुम।
नोट कर रहे हो कि तुम भी शांत हो? हो गया? Okay, enjoy the cyclotron, enjoy the cyclotron, enjoy the धुनाई ऑफ द physics. <laughs> ओके चलो हो गया जी, सब तैयार हो गया। चलो बोलो जल्दी जल्दी, मैं चलो बोलो, अब बंद करो, अब हम अब पूछ रहे हैं तुमसे, अब आंसर बोलो। हाँ बोलो, पहला आंसर बोलो। दोनों डी के बीच में वैक्यूम क्यों क्रिएट किया जाता है? आंसर बोलो जल्दी। क्योंकि, हाँ क्या बोलो, यही बोले ना, क्योंकि जिस चार्ज पार्टिकल को एनर्जेटिक जो चार्ज पार्टिकल चाहिए उसका यदि हम नहीं करेंगे तो उसका कोलिजन होने लगेगा मॉलिक्यूल से, उसकी एनर्जी लॉस होगी। क्लियर? और दूसरा क्या होगा, दूसरा ये होगा कि इतनी हाई फील्ड पर, इतनी हाई वोल्टेज पर वहाँ जो गैसेस हम रखेंगे ना, जो गैसेस रखेंगे वो आयोनाइज्ड हो जाएगी और बहुत सारे आयन प्रोड्यूस हो जाएँगे ना, अनवांटेड आयन प्रोड्यूस जाएगा। हमको ये तो टारगेट करना है ना, हमको एक प्रोटॉन लेना है और एक प्रोटॉन को हाई एनर्जी के साथ में उसको कहीं उसका बम्बार्डमेंट कराना है किसी पर और हमको ट्रांसम्यूटेशन कराना है, यानी कि हमको आ, ये हाई एनर्जी का प्रोटॉन लेकर किसी दूसरे मॉलिक्यूल के ऊपर, किसी दूसरे एटम के ऊपर उसको स्ट्राइक कराना है, उसका बम्बार्डमेंट कराना है। तो टारगेट तो मेरा cyclotron तो रिसर्च पर्पज़ के लिए यूज़ करते हैं ना। हाँ चलो फिर क्या हुआ, हाँ, चलो एक बार हो गया, तो यह ten power minus six M M ऐसी हो गई। अच्छा चलो आगे बोलो, आ, दोनों डी के बीच में वोल्टेज लगभग कितना होता है? अप्रॉक्स फिक्स नहीं है वो तो जितनी जरूरत होगी हो गई, लेकिन अप्रॉक्स वैल्यू कुछ भी होगी ना कि लगभग जनरल एक्सपेरिमेंट के में कितना करते हो तो कितना ten to power five volt. Clear? चलो और फ्रीक्वेंसी कितनी होती है उस ऑसिलेटर है ना, देखो इसलिए यहाँ पे ऑसिलेटर लगा हुआ है, यानी कि क्या करता है, वोल्टेज electric field तो वही रहेगी लेकिन उसके, उसके वैल्यू को, उसके फ्रीक्वेंसी को ऑसिलेट करके बढ़ा दिया है, मल्टी टाइम्स कर दिया उसकी फ्रीक्वेंसी। नहीं तो हम लोग मान लो अभी एसी है तो एसी की फ्रीक्वेंसी तो फिफ्टी है, तो इतनी फ्रीक्वेंसी की ऑर्डर कैसे मिलेगी? तो इसलिए हाई वैल्यू, हाई फ्रीक्वेंसी की वैल्यू चाहने के लिए ना, ये वोल्टेज चाहने के लिए हमने क्या किया है, वहाँ ऑसिलेटर लगाया है। तो ऑसिलेटर लगाते बेटा यहाँ पे क्या है, देखो वोल्टेज ऑसिलेटर ना, electric field को ऑसिलेट, वोल्टेज ऑसिलेट करेगा, वोल्टेज ऑसिलेट करेगा तो electric field ऑसिलेट करेगी। आ, वहाँ क्यों करेगी अभी रीजन समझ में आएगा क्यों करेगी। आ जाओ और चलो बोलो डाटा में और क्या बेटा, magnetic field कितना यूज करते हो, वन पॉइंट सिक्स टेस्ला, तो मैं आपको बताया था वन पॉइंट फाइव टेस्ला किसमें यूज करते हो, हाई एम आर आई में, हाई एम आर आई में यूज, बहुत हाई एम आर आई की जब होती है हाई रिजोल्यूशन तब उसके लिए होते हैं वन पॉइंट फाइव, और यहाँ क्या है वन पॉइंट सिक्स टेस्ला। ठीक, चलो फ्रीक्वेंसी देख रहे हो फाइव से फिफ्टीन मेगा हर्ट्ज। डाटा नोट हो गए, आगे बढ़ा जाए, हटा दे मिटा दें सब। अब इसे हम चलते हैं, तो ये था सब डाटा, इसकी बनावट, ये बना कैसे होता पूरा डीप और इसका कॉन्सेप्ट। और अब हम चलते हैं इसकी वर्किंग कैसे हो रही, बस वहाँ चलते हैं हम लोग। चलो आ जाओ, देखो अब इसकी वर्किंग, चलो सारे पॉइंट हटा दें, मिटा दें, सब कुछ पता हो गया आपको। अब खेले वर्किंग पे चलते हैं हम लोग ना, सारे डाटा हटा देते हैं। हाँ आ जाओ अब, इसकी वर्किंग कैसे काम करेगा यह, चलो आ जाइए, कमान। अब देखो ये हमारा दो, ये दो, आ, दो डी है। हाँ शुरुआत कहाँ से बेटा, कहाँ से शुरू करना है हमको? हाँ फर्स्ट क्लास, हाँ अपना डी को थोड़ा सा अच्छा बना दिया जाए, पूरा फर्स्ट क्लास। चलो हाँ चलो आ जाओ। चलो देखो तो magnetic field कहाँ पर जानते हो ना, दोनों electric field और magnetic field क्रॉस पोजीशन में मालूम है ना। और क्रॉस पोजीशन कहाँ से आया है इसका, अभी पढ़े हो Lorentz, इसलिए पहले पढ़े हो Lorentz. और क्या किया है मालूम है ना, Lorentz में क्या किया, नेट फोर्स को क्या कर दिया है, जीरो कर दिया है। हाँ नेट फोर्स को जीरो किया, फोर्स नहीं जीरो है, नेट फोर्स जीरो है बेटा, ध्यान देना। चलो ओके कमान, चलो तो हाँ नहीं तभी तुमको magnetic field की जरूरत पड़ेगी ना बेटा। चलो ले लेते हैं, ए magnetic field डॉट क्या है, किधर magnetic field, अपनी कॉपी पर रखे हो क्या, cyclotron फील्ड किधर है, ठीक ऊपर। और electric field कैसे है, एक डी से दूसरे डी में, और कैसे अब जा देखना, आधा हिस्सा में फील्ड दूसरे तरफ है, ई लिख दो ई, आधे हिस्सा में दूसरी तरफ है, आधे हिस्से में दूसरी तरफ है, ये ध्यान देना। आ जाओ कल, चलो अभी आगे बढ़ते बेटा। हाँ ओके कमान, यहाँ पर एक चार्ज पार्टिकल निकला, यहाँ पर है सोर्स, यहाँ पे है सोर्स, ये है सोर्स, यहाँ से एक चार्ज पार्टिकल निकला ना, ये यस से एक चार्ज पार्टिकल निकला, electric field में इंटर किया, जब electric field में इंटर किया तुरंत उसके ऊपर फोर्स लगा। कैसा फोर्स लगा, एफ बराबर क्यू ई फोर्स लगा। अब एफ बराबर क्यू ई फोर्स ने क्या किया, जानते हो कि चार्ज पार्टिकल निकला तब वो निकला तो रेस्ट में था, वो निकला तो रेस्ट में था, उसके पास कोई इनिशियल वेलोसिटी नहीं थी, नीचे से वो ऊपर आया तो ऊपर की दिशा में वेलोसिटी थी, लेकिन हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी नहीं थी। और फील्ड हमारी कैसी है, हॉरिजॉन्टल। हमारी फील्ड कैसी है, electric field कैसी है, हॉरिजॉन्टल। और चार्ज पार्टिकल किधर आया था, नीचे से ऊपर आया था, बहुत स्मॉल वेलोसिटी से। अब फिलहाल उसको जीरो मान लो, यानी कि चार्ज को रेस्ट में मान लो। क्यों, क्योंकि देयर फील्ड उस दिशा में तो वेलोसिटी है नहीं। अब आगो कि हाँ ओके कम ऑन, पहले electric field. अब चार्ज किधर मूव किया देखना, चार्ज इधर मूव किया, electric field चार्ज इधर मूव किया, ये था हमारा प्लस क्यू चार्ज, इस पर लगा फोर्स एफ बराबर क्यू ई लगा। चलो तब क्या होगा, अब देखो कि हमारा वेलोसिटी किधर मिली, तो इधर ही वेलोसिटी मिली है, वेलोसिटी हमको इधर ही मिली, यानी कि एक्स एक्सिस पर हमको वेलोसिटी मिली है। अब फील्ड हमारा किस पर है, एक्स वाई, cyclotron हमारा किसमें रखा हुआ है, एक्स वाई प्लेन में।
cyclotron कहाँ रखा हुआ है? एक्स वाई प्लेन में। अब फिर ये किधर है? हाँ ये देखो, ये है एक्स, ये है वाई जमीन पर, एक्स वाई और जेड है ऊपर और फील्ड है ऊपर। चलो देखना, ओके क्या देखना भाई, ऊपर। हाँ देखो, देखना या हाँ अपने तो कॉपी पर लगाओ, कॉपी पर। हाँ चलो, हाँ कॉपी पे लेफ्ट हैंड निकालो, फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल लगा दो, लगाया लगाया। देखो फील्ड किधर थी, कॉपी पर, तुम्हारे हम कॉपी को ले रहे हैं, कॉपी पर देखो फील्ड ऊपर, फील्ड ऊपर, वेलोसिटी है, ये फोर्स किधर लग रहा है, तुम्हारी तरफ। चलो अभी हम यहाँ लगाते हैं, देखना देखना, देखो आ, हाँ देखो हमारी ये, हम ब्लैक बोर्ड ऐसे रख रहे हैं, या चलो इसी में रखते हैं ब्लैक बोर्ड को। फील्ड ऊपर है ना बेटा, तो फील्ड ऊपर देखो, देख रहे हो, हाँ नाइन्टी पे रहो भाई, हाँ देखो नाइन्टी पे रहो, बिल्कुल नाइन्टी पे रहेगा अब, देख रहे हो, फील्ड ऊपर, फील्ड ऊपर, velocity this, force this, force, force on the particle, force on the particle F down F M हुआ। तो ये आगे गया, जब ये जा रहा होगा तो फोर्स नीचे लग रहा है। अब बाट जिधर फोर्स लगता है बॉडी उधर दिशा में शिफ्ट होती है। तो जब इधर डाउन फोर्स लगा तब देखो अब ये डाउन फोर्स शिफ्ट होगा ना, चलो शिफ्ट थोड़ा सा शिफ्ट करा दो, शिफ्ट करा दो, हाँ देखो थोड़ा शिफ्ट हुआ बेटा। अब आ जाओ, आज जानते हो वेलोसिटी का डायरेक्शन हमेशा कहाँ होता है, वेलोसिटी का डायरेक्शन हमेशा टेंजेंट बनाता है ना, पाथ पर टेंजेंट बनता है वेलोसिटी। चलो अब यहाँ वेलोसिटी तुम्हारी यहाँ आ गई, चलना फिर लगाना, हम्म क्या देखो तो अब इधर देखना, फोर्स वेलोसिटी फोर्स और ये क्या है बी, magnetic field तो पक्का हमेशा ब्लैक बोर्ड के ऊपर, यानी कि तुम्हारी कॉपी में ऊपर। अब देखो और ये क्या है वेलोसिटी, थोड़ा तिरछा करो, यहाँ करो, हाँ देखो अब फोर्स किधर लगा, इधर, यानी कि इधर लगा। अभी कहाँ थोड़ा और शिफ्ट करेगा अंदर हुआ, फिर लगाओ, चलो फिर लगाना, हाँ देखो अब, हाँ देखो हमारी तरफ इधर देख रहे हो, हाँ तुम इधर रहो भाई, देखो ऐसे देखो, हाँ बी इधर मीन्स अब वेलोसिटी कैसे मानो, तिरछा है ना ऐसे, देखो माइंड वेलोसिटी, वेलोसिटी इधर, यानी कि फोर्स इधर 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 और, और किधर, तो इधर इधर और इधर। देखना मेकिंग ए सर्किल, यहाँ पर ये छोटा है ना, एक ही बार में पार कर जाएगा तो इसे छोटा बना रहा हूँ, देखो समझाने के लिए यहाँ बनाया हूँ। तो this is F M, F M means कि सेमी सर्किल, आधा सर्किल, एक डी को पार कर गया, एक डी को पार करके यहाँ पे आया, गैप, यह गैप, और गैप में क्या है, गैप में electric field है। लिखो जल्दी जल्दी, electric field कैसी, हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल है। तो गैप में electric field हॉरिजॉन्टल है और electric field केवल गैप में है, केवल गैप में, ऐसी व्यवस्था कि केवल गैप में है बस electric field. तो electric field हॉरिजॉन्टल, और magnetic field कैसी है, magnetic field कैसी है बेटा, वर्टिकल। तो magnetic field वर्टिकल है और ये हॉरिजॉन्टल दोनों फील्ड है। ओके चलो, क्योंकि देखो इसे ऊपर है ना ये, हाँ अब आगे बढ़ो, आगे बढ़ा जाए, ये तो क्लियर हो गए। अब क्या होगा देखना, पूरे एक चक्कर मारने में पीछे पढ़े पीछे ना, इसलिए सिस्टमेटिक पढ़िएगा। आ, चैप्टर जैसे पीछे का one by one, one by one, one by one, one by पढ़ाई का मज़ा तब आएगा, और तब ज़बरदस्त धुनाई कर पाएंगे physics की। अब बीच में कहीं इधर उधर, हाँ <laughs> वीडियो आगे पीछे बढ़ा करके, हाँ स्पीड स्पीड इधर उधर, तब कोई फ़ायदा नहीं ना, तो उससे अच्छा ना पढ़ेंगे। क्योंकि यदि इसका फ़ायदा उठाना है, ज़बरदस्त फ़ायदा उठाना है ना, P100 physics का ज़बरदस्त फ़ायदा, ठीक, आज ज़बरदस्त फ़ायदा और ज़बरदस्त कमांड, ये एकदम से नीट को क्या करना, अपने मुट्ठी में, नीट को करना है अपने मुट्ठी में। तो क्या होनी चाहिए, physics किसमें होनी चाहिए, physics होनी चाहिए मुट्ठी में 100%। अब यहाँ पर क्या हुआ, जैसे मान लो बीच में कहीं इफ बट है, पीछे वाला क्लियर नहीं है, तब प्रॉब्लम होगी ना आगे, अब बार बार वही आएगा। चलिए फिलहाल यहाँ पर देखो, तो जानते हो, क्या जानते हो कि जब कोई बॉडी, जब कोई चार्ज पार्टिकल 90 डिग्री पर इंटर करता है, तो 90 डिग्री पर इंटर कर रहा है ना, 90 डिग्री पर इंटर कर रहा है, तो जब कोई चार्ज पार्टिकल किसी magnetic field में 90 डिग्री पर इंटर करता है तो उसका पाथ कैसा होता है, उसका पाथ सर्कुलर होता है। पाथ कैसा होता है उसका, सर्कुलर होता है। उसकी रेडियस कितनी होती है, जल्दी बोलो, लिखो जल्दी, रेडियस कितनी होती है, आर बराबर M V upon Q V होती है। तो है ना, तो रेडियस are बराबर M V upon Q B होती है। उसका time period कितना होता है, टी बराबर two pi M upon Q B होता है। time period उसे वेलोसिटी पर डिपेंड करता है कि नहीं, बिल्कुल नहीं।
होता ना। अब तो हाफ डी देखो, अब हाफ डी अभी पूरा हुआ है, मतलब कि एक डी अभी पूरा, हाफ डी मतलब कि अभी एक डी पूरा हुआ है। अब पार्टिकल पहुंचा यहाँ पर, ज्यों यहाँ पर पहुंचेगा तो यहाँ पर देखो, हाँ कितना टाइम लिया होगा अभी, टी बाई टू, तो कितना टाइम अभी लिया, देखो टी कितना टाइम लिया, T by two, T by two means दो से डिवाइड किया, कितना आया पाई एम अपान क्यू बी। अभी इतना टाइम लिया चार्ज पार्टिकल ने, और इतने टाइम पर बाद अब यहाँ पहुँच गया है। अब क्या हुआ, देखो जहाँ पहुँचा वहाँ क्या सिचुएशन है, तो अलग से समझाऊँ। देखो ये है ना electric field, दोनों बीच का गैप है ना, इस गैप में क्या है, अब ये लोअर एंड वाला गैप है सेंटर से नीचे, तो इसमें electric field यहाँ है और चार्ज पार्टिकल तुम्हारा एक्सेलरेट होकर के यहाँ आया है, प्लस क्यू, देखो गैप में आया है ना, गैप में, और जो आया देखो क्या हो जाएगा, एक्सेलरेटेड, क्या हुआ, एक्सेलरेट कर गया, यानी कि यहाँ आया वेलोसिटी फिर बढ़ गई, बढ़ गई ना, देख रहे हैं फर्स्ट क्लास, हाँ बोलो भाई, वेलोसिटी देखो बढ़ गई। आज जब बढ़ी तो अब बड़ा रेडियस हो गया, देखना, और जो बढ़ी इतने समय बाद बढ़ गई वेलोसिटी, हर pi by M by pi M by Q B के बाद वेलोसिटी बढ़ जा रही है। तो जो वेलोसिटी बढ़ी तो जानते हो आर बराबर M V by Q B, तो यहाँ पे R directly proportional to V, यानी कि यह रेडियस रहा छोटा, वेलोसिटी गई बढ़, रेडियस अगला हो गया बड़ा, देखा, क्लियर। देखो रेडियस देख रहे हो ना, यहाँ से आते ही अंदर वेलोसिटी बढ़ी है, अब अगला रेडियस कितना होना है, वेलोसिटी बढ़ गई ना यहाँ, तो जो अगले डी में इंटर किया तो रेडियस बड़ा हो जाना चाहिए ना। अब देखो यहाँ आया, अब जा देखना अब क्या हुआ, हाफ हुआ अगला, हाँ बोलो जल्दी, वेरी फैंटास्टिक। अब क्या हुआ आगे देखो, अब ज्यों देखो अगले वाले सेंटर के ऊपर अब गैप में पहुंचा, और ज्यों ऊपर गैप में पहुंचा, अब ऊपर गैप में क्या है, कहाँ बनाए, चलो आ जाओ देखना। अब गैप, ये लोअर गैप बेटा, यहाँ नाम रख दें लोअर गैप, अब अपर गैप, अपर गैप में पहुंच रहा तो क्या हो रहा है, electric field इस दिशा में है ना, ऐसे। अब वेलोसिटी देखो ऐसे यहाँ आई, अब बढ़ी हुई वेलोसिटी है उस दिशा में, फिर एक्सेलरेट हो गया, यानी क्या मिल रहा है कि एक साइकिल में दो बार एक्सेलरेट हो रहा है, एक बार लोअर हाफ और एक बार लोअर साइड में सेंटर से लोअर, एक बार सेंटर से अपर, और फिर यहाँ वेलोसिटी बढ़ गई। ज्यों वेलोसिटी बढ़ करके देखो, ज्यों ये फिर ज्यों पहुंचा, यहाँ ज्यों पहुंचा गैप में वेलोसिटी फिर बढ़ जानी है, बढ़ा, एक्सेलरेट हो रहा है, इतना दूर में ही एक्सेलरेशन है, इतना गैप में ही खाली एक्सेलरेशन है, देखो हाँ एक्सेलरेट होकर अब हायर वेलोसिटी से इंटर किया अंदर, अब वेलोसिटी बढ़ी, देखो R proportional to V. अब गैप, अब, अब रेडियस पहले से ज़्यादा हो गया, हो गया, फैंटास्टिक। अब फिर देखना, फिर वही प्रोसेस, गैप में आया, फिर एक्सेलरेट हुआ, फिर higher velocity means velocity higher, radius higher, फिर एक्सेलरेट, फिर और फिर और फिर और फिर, वाह क्या धुनाई है नहीं। <laughs> देखो फिर और फिर और कितना फिर फिर करें यार। चलो हाँ चलो आ जाओ, अब यहीं पे बाहर निकालते हैं हम इसको। देखो बेटा अब आया, ऐसे आया और बढ़ते हुए इसकी ट्यूनिंग ऐसे करेंगे, यहाँ पर बना होगा ऐसे एक होल, एक गैप, डी में बॉक्स बना होगा ना, कैप। इस कैप को हटाएँगे यानी होल को खोलेंगे और तुरंत यहाँ से प्लस क्यू ना हाईली ना आउटसाइड आ जाएगा ना, मूव्स अवे, बाहर निकल जाएगा, कम्स आउट। देखो देखा, तो ये हाईली। अब जो टारगेट अब यहाँ पर होगा, मान लो कि कोई किसी मालिक्यूल पे हमको टकराना था ना, कहीं मालिक्यूल पे टकराना था, जाके सीधे वहाँ पे हिट करेगा। और उसको भी क्या करते हैं, यहाँ पर भी जो चैम्बर बनाते हैं एक ना, स्ट्राइकिंग के लिए, यहाँ पर बेटा यहाँ भी एक चैम्बर होता है ना, इस चैम्बर में फिर यहाँ कैमरे वगैरह लगे होते हैं ना, यहाँ पर कैमरे वगैरह लगे होते हैं यहाँ पर, और इस कैमरे से यहाँ पर है ना, यहाँ पे क्या हो रहा है उसका रिकॉर्डिंग हो रही होती है, ये सब हो रहा होता है। तो सब रिसर्च की बातें हैं, छोड़ दो, ठीक। तुमको खाली अपना आई I T में जाना है, नहीं तो तुमको खाली अपना दिल्ली एम्स क्वालिफाई करना, सात सौ बीस बटा सात सौ बीस डॉक्टर बनना, तो वहाँ तक, तो वहाँ तक तो क्या हम लोग बहुत ज़्यादा सीख लिए बेटा, देख लिया फर्स्ट क्लास, मजा आ गया। चलो तो ये था R equal to M V by Q V. This was the function, this was the okay, this was whole, whole about the cyclotron. Clear हो गया? और तो कुछ यहाँ पे है नहीं बेटा, ये देखो बाहर गया और जा करके टकराया। हाँ अब कुछ और बातें हैं, अब कुछ और बातें। अब यहाँ, यहाँ पर कि आ जाओ, ये सब नोट कर लिए होंगे आप, हाँ हाँ, मुझे पक्का यकीन है कि सब नोट हो गया होगा, कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, यकीन सही है ना? <laughs> हाँ चलो भाई, चलो आ जाओ। और देखो, हाँ अब यहाँ पे एक शब्द आता है कि अब देखना यहाँ प्रॉब्लम कहाँ है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम एक है यार, जानते हो कहाँ? जो cyclotron का, जो cyclotron की जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है वो कहाँ पर होती है, बोलो कहाँ पर? तुम सर सोच के बताओ क्या प्रॉब्लम हो सकती है, हैं? जानते हो क्या? चलो मैं बताता हूँ। हाँ कह दो कि सर आप एक बार बता दीजिए, उसके बाद तो हम बता ही देंगे। चलो जरा देखना सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है बेटा। अब जा देखना, यहाँ से यहाँ जितने समय में आया ना, ये है ऑसिलेटर, ये है ऑसिलेटर, ध्यान देना ऑसिलेटर है ये, यानी कि इसकी दिशा खुद बदल रही है, इसकी दिशा खुद ही बदल रही है। तो अब इसकी दिशा बदल रही है तो हर हाल में जब यहाँ पहुँचा तो यही डायरेक्शन होना चाहिए जो हम लोग पढ़े हैं भाई, यही डायरेक्शन होना तभी ना वह इसको एक्सेलरेट करेगा। और यदि कहीं ऐसा हुआ कि इसकी दिशा हो गई उल्टी, तब क्या होगा? तब क्या होगा? तब पता चला कि ये एक्सेलरेट कराना है, डी एक्सेलरेट करा के वापस भेज दिया उसको पीछे। यही सबसे बड़ी ड्रॉबैक है cyclotron की। तो ये ड्रॉबैक नहीं है, हम ड्रॉबैक नहीं कहेंगे, मीन्स कि ये टफ टारगेट होता है यहाँ पर। तो इसको कहते हैं, क्या करना होता है इसमें कि अब इसकी ट्यूनिंग ऑसिलेटर के साथ, यानी कि जो ऑसिलेटर वोल्टेज वाला है, जो electric field को वेरी करा रहा है, यानी कि ऊपर इसको इस दिशा में रखना है और नीचे वाले में, जब देखो फिर से सुनना, जब इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ पहुँचे गैप के पास तो इस दिशा फील्ड की इधर हो जानी चाहिए, और जब ये इधर पहुँचे तो इसकी दिशा इधर मिलनी चाहिए। अब वो ऐसा अपने को वेरी कराए चाहे जैसे करे, लेकिन जब यहाँ पहुँचे गैप में तो इधर मिले और जब नीचे पहुँचे तो इधर मिले। ये काम है ऑसिलेटर का। तो ये काम टेक्निकली टफ होता है ना। तो जब इसको मैचिंग करा दी जाती है, जब इसकी मैचिंग करा दी जाती है, यानी कि दो फ्रीक्वेंसी की मैचिंग करानी है, एक फ्रीक्वेंसी किसकी है, एक फ्रीक्वेंसी किसकी है, <laughs> देखो ना, एक फ्रीक्वेंसी यहाँ पर टी बराबर two pi M by Q B है, है ना। तो यहाँ पर देखो टी बराबर क्या निकाले हो, टी बराबर निकाले पाई एम बाई क्यू बी निकाले हो ना। तो जब पाई एम बाई क्यू बी निकाले हो तो देखो तो टी बराबर एक हाफ साइकिल के लिए तो टी बराबर pi M by what Q B है। आप जानते हो फ्रीक्वेंसी एन बराबर क्या होती है, वन अपॉन टी होती है। तो एन बराबर क्या हुआ, Q B upon pi M. तो दिस इज एन, तो दिस इज एन यानी कि यहाँ हम लोग यूज किए हैं पीछे अभी न्यू यूज किए हुए हैं, तो न्यू नॉट यूज कर लो इसके लिए, न्यू नॉट यूज कर लो। न्यू नॉट क्यों, अब कहोगे न्यू नॉट क्यों कर रहे हैं, तो जनरली हम लोग सोर्स का जब होता है ना, जो सोर्स होता है यानी कि हाँ जो सोर्स होता है तो उसको ना, क्या कहते हो, कहते हो ना कि जब नेचुरल फ्रीक्वेंसी रिजोनेंस जब होता है तो रिजोनेंस में क्या बोलते हो, कहते हो कि जब आरोपित फ्रीक्वेंसी यानी अप्लाइड फ्रीक्वेंसी जब नेचुरल फ्रीक्वेंसी के बराबर हो जाती है तो कहते हैं कि रिजोनेंस है। तो यह कौन सी फ्रीक्वेंसी बेटा, नेचुरल। कौन सी फ्रीक्वेंसी है, नेचुरल। नेचुरल मीन्स cyclotron की अपनी फ्रीक्वेंसी है। और cyclotron की अपनी फ्रीक्वेंसी कितनी आई, Q B by pi M. तो क्या पूरी होल फ्रीक्वेंसी है? नहीं, आधे के लिए तो फ्रीक्वेंसी एक है ना भाई, फ्रीक्वेंसी तो आधे के लिए ना एक है ये फ्रीक्वेंसी। तो हम कहें कि cyclotron की फ्रीक्वेंसी कितनी आएगी, क्यू बी बाई एम। अब जरा ध्यान देना, क्यू कांस्टेंट है, चार्ज वही है, बी कांस्टेंट है पक्का, पाई पाई ही है, एम एम ही है, यानी कि न्यू नॉट की वैल्यू क्या बनी हुई है, कांस्टेंट। न्यू नॉट की वैल्यू क्या बनी हुई है, कांस्टेंट, यानी फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट है। तो जब cyclotron की फ्रीक्वेंसी, अब यहाँ पे ऐसे कर दो कि कहाँ लिख दो, यहाँ पे लिखो कि frequency of cyclotron, frequency of, या ऐसे शब्द एक और लगा दीजिए, नेचुरल शब्द लगा दीजिए, नेचुरल फ्रीक्वेंसी ऑफ cyclotron लगाइए, नेचुरल फ्रीक्वेंसी ऑफ cyclotron. अब यहाँ पे क्या है, टी लिखिए, तो T equal to, T equal to, हाँ बेटा क्या होगा, टी देखो, तो T equal to time, time period for, for half cycle, एक डी की हम बात कर रहे हैं। अब ध्यान दीजिएगा भी, मैं बता रहा हूँ आगे, time period of half cycle यानी कि आधे आधे हाफ साइकिल, एक डी को पूरा करने में कितना समय लिया है, तो एक डी को पूरा करने में T equal to pi M upon Q B लिया है। तो इसकी नेचुरल फ्रीक्वेंसी यहीं से निकल जाएगी, यहीं से निकल गई, तो न्यू बराबर वन बाई टी हुआ, तो न्यू नॉट बराबर कितना हुआ, क्यू बाई पाई एम ना, हो गया बेटा। अच्छा अब एक चीज़ और है, ये तो हाफ का टाइम था ना, अब हम फुल का टाइम यदि कहें क्या होगा, तो कुछ भी करना नहीं है, क्या करना है, टू पाई एम आता है यहाँ पर। अब देखो फुल फ्रीक्वेंसी की बात करें, ये तो हाफ के द्वारा निकाले ना, फुल की बात करेंगे, यहाँ पे टू लगा दो, और ये किसका टाइम था, हाफ का, तो पूरे के लिए कितना हो गया, Q B by two pi M. अब ये फ्रीक्वेंसी कहेंगे, अब ये अब किसका क्या बोलेंगे कि frequency, natural frequency of the cyclotron, तो दिस इज द नेचुरल। अब ये न्यूमेरिकल में आपको क्या दिया उस तरह से हाफ सॉल्व करना रहेगा कि हाफ एक डी को कर रहा है, कोई टाइम इस पर न्यूमेरिकल दिया हुआ है, या कि cyclotron की फ्रीक्वेंसी पूछ रहा है, तो आप वहाँ पे ध्यान देंगे इस बात का। तो नेचुरल फ्रीक्वेंसी ऑफ cyclotron, ये तो नेचुरल फ्रीक्वेंसी ऑफ cyclotron है, लेकिन हर कितने समय के बाद उसको एक्सेलरेट कराना है, तो दो हटा देंगे, कहाँ गया ये, तो दो नहीं रहेगा, तब ये इतने हर इतने समय के बाद उसको एक्सेलरेशन देना है, वह आइसोलेट होना चाहिए हर इतने समय के बाद। फ्रीक्वेंसी कहोगे तो ये अब जैसा देखना भाई, दो बातें, तो इ-, ये तो नेचुरल हो गया। अच्छा, अब जो सोर्स की फ्रीक्वेंसी तुम्हारी है वोल्टेज की, ये वाली फ्रीक्वेंसी इसकी, तो let, let frequency of oscillator, let frequency of oscillator of potential difference equal to वो कितना है, वो यह हो न्यू हो, मान लो उसको न्यू है, तब क्या कहोगे आप? अब आ जाओ आगे, हाँ हाँ, तब देखो क्या कहोगे आप, तब ना ये सब उम्मीद है कि नोट कर लिए होंगे सब, हाँ यकीन है, हाँ पूरा सब तैयार हो गया होगा। चलो ये सब पूछेंगे आपसे हम, तो चलो बेटा अब क्या बोलो, तो अब ये दोनों जब तक मैच नहीं करेंगे, ये दोनों जब तक मैच नहीं करेंगे, यानी कि हाफ डी, हाफ डी की इसका हाफ इसके हाफ के बराबर जब तक नहीं होगा, यानी कि पूरी फ्रीक्वेंसी जब तक मैच नहीं होगी, तो nu naught equal to nu जब ये हो जाएगा तब क्या कहोगे, तब कहोगे रिजोनेंस। क्या कहोगे, रिजोनेंस। तो this is the resonance condition of cyclotron, this is the resonance condition of the cyclotron. ये और, और क्या, और क्या, हाँ जब ये हो जाएगा ना, देखो जब ये हो जाएगा, यानी कि जब ये अवस्था पहुँच जाएगी, जब यह अवस्था पहुँच जाएगी, बात समझा जी, तो इसी कंडीशन को, दिस कंडीशन, दिस कंडीशन, तो रिजोनेंस तो कहते ही हो, रिजोनेंस तो बात हो ही है कि हाँ ये रिजोनेंस कंडीशन है, लेकिन इस समय यही, इस समय cyclotron को क्या कहते हो ना, कहते हो synchro cyclotron. क्या बोलते हो, synchro cyclotron बोलते हो। यस, फैंटास्टिक, क्लियर हो गए? हाँ बोलो भाई, क्या हो गया, synchro cyclotron. ओके, अब आ जाओ। अब बात रही अगला पॉइंट कि kinetic, kinetic energy, kinetic energy of charge particle कितनी आई, देखो बेटा फास्ट जल्दी, हाफ एम वी स्क्वायर यही होती है ना Kinetic Energy. तो kinetic energy of the charge particle inside the cyclotron, particle in cyclotron, या जब बाहर निकला तब, तो क्या करना है, जिस समय हमको बताना है उस समय की वेलोसिटी ले लें, और आर बराबर अभी भी पढ़े हो कि होता है एम वी बटा क्यू वी, आर बराबर एम वी बटा क्यू वी पढ़े हो ना अभी। चलो वी की मान निकालो, यहाँ से वी का मान निकालो फटाफट, R Q B Q R B Q R B बटे एम, ये वी का मान हो गया, यहाँ पुट कर दो। चलो तो यहीं पे हो जाएगा, चलो यहीं पे कर देता हूँ। तो Kinetic Energy बराबर कितना हुआ, हाफ एम, हम्म, यहाँ नहीं हो जाएगा, बाहर आ जाएगा। चलो ऊपर कहीं लिखते हैं, चलो यहाँ पे आ जाओ। देखो अब क्या हुआ, Kinetic Energy बराबर हाफ एम वी, वी की वैल्यू ले लो, क्यू आर बी अपान और क्या एम का स्क्वायर करो, तो Kinetic Energy बराबर half M Q square R square B square upon M square, एक एम से हटा दो, तब क्या आया, हाँ नोट करो जल्दी, नोट करो जल्दी, हो गया, जल्दी नोट करो, एनर्जी सारी बातें नोट करो फटाफट, बहुत ही आसान है सब कुछ। हो गया, हाँ नोट करो, हट जाए मैं, चलो हट गया, हो गया भाई, आ जाओ। हाँ कर लिए होंगे, नोट कर लिए होंगे, तो चलो हटा दे इसको। हाँ अब जा देखना, तब क्या हुआ, ये कितनी आई kinetic energy, Q square R square B square upon क्या two M. Okay fantastic, kinetic energy of the charge particle पक्का। हाँ आ जाओ, ये बात और है, कौन सी बात और है अभी भाई, आ जाओ देखो यहाँ पे, यहाँ पे देखना, हम्म अभी अभी पाए हो, हो गया काइनेटिक, नोट करो जल्दी, काइनेटिक याद करो फटाफट, ये सब न्यूमेरिकल लगाना मारना है एकदम से, हंड्रेड परसेंट तोड़ के रख देना physics को, physics से धुनाई हो रही, धुन के रख देना एग्जाम के समय, एग्जाम के दिन ना, एग्जाम के दिन एग्जाम हॉल में पेपर को तोड़ के रख दो। ओके धुन के रखो, आर बराबर एम वी बटा क्यू बी, हो गया बेटा। चलो अब जा देखना यहाँ पे एम वी का मान लो तो एम, एम वी का मान लो ना, हाँ हाँ ले लो, एम वी का मान लो, एम वी बराबर क्या है, आर बराबर क्या लिखते हो, एम वी बराबर क्या, इसको लिखते क्या हो, अरे एम और वी यार लीनियर मोमेंटम है और क्या, तो आर बराबर पी बटा क्यू वी, मीन्स कि रेडियस आर प्रोपोर्शनल टू किसके होता है, लीनियर मोमेंटम पी के। लिखो जल्दी, यानी कि cyclotron के अंदर जो रेडियस होती है वह डायरेक्टली प्रोपोर्शनल लीनियर मोमेंटम होता है ना। तो क्लियर करो वहाँ पे, हो गया। चलो और क्या हो गया बेटा, फर्स्ट क्लास। और कोई पॉइंट <clears throat> हो गया। अभी हम लोग ये देखे थे बेटा, एक जगह आया था, एक पॉइंट आया था हम लोगों का synchro cyclotron. तो synchro cyclotron क्या होता है, हाँ जल्दी बोलो जल्दी बोलो, अरे जो रिजोनेंस में है और क्या ना। तो रिजोनेंस के कंडीशन में एक बात जैसा लो और नोट कर लेना कि रिजोनेंस के कंडीशन में ना ये क्या था, न्यू, न्यू नॉट क्या था, नेचुरल फ्रीक्वेंसी ऑफ दिस, और charge particle, charge particle, charge particle का अभी पीछे आया हुआ है कहीं पर देख लो वहाँ पे, हाँ पीछे है अभी। तो चार्ज पार्टिकल का जो फ्रीक्वेंसी आई थी वो कितनी थी, आ, नहीं नहीं, या इसका जो, इसकी जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी थी वो कितनी थी, न्यू नॉट थी। और इनटू एम का मान क्या बना रहता है, हाँ मान लो कि इस लाइन को पूछा जाए तो जानते रहो क्या, क्या बना रहेगा, अरे कांस्टेंट रहेगा और क्या, पीछे भी फ्रीक्वेंसी निकाले ही हो, तो ये कांस्टेंट बना रहता है। और ये कब किस कंडीशन में होता है बेटा, लिख देना वहीं पर ना, किसके लिए, synchro cyclotron. तो synchro cyclotron बनने का एक कंडीशन है एक तरह से, तो this is condition to be synchro cyclotron. Okay आ जाओ फर्स्ट क्लास। चलो और अब है पॉइंट क्या हम लोगों का, हम्म, एक इसके पीछे मीन्स की सेवन नंबर पार्ट सेवन में, पार्ट सेवन में हम एक आपको होमवर्क दिए थे। हम्म, पार्ट सेवन नंबर वीडियो में आपको हम एक होमवर्क दिए थे बेटा, है ना, एक वहाँ पे होमवर्क था। चलिए क्या था होमवर्क, आ जाइए कमान। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे तो magnetic effect of current का एक पार्ट चला था, एक पार्ट था नाइन, आपका magnetic effects of current की थियरी 100% फिनिश, न्यूमेरिकल की कोई लिमिट नहीं, न्यूमेरिकल की कोई सीमा नहीं, क्लियर। लेकिन हमको वही, वही क्वेश्चंस पढ़ना है जो एग्जाम में आने वाला हो, तो हम आपको खाली वही बताएंगे जो एग्जाम में आने वाला हो। यानी कि जितने भी एपिसोड होंगे, जितने भी पार्ट आने वाले हैं वीडियो के, सारी न्यूमेरिकल ज़बरदस्त तैयार करिएगा सब कुछ। तो फिलहाल अभी जो एक दिए थे होमवर्क पार्ट 7 के लास्ट में ना, तो आ जाइए उसका पहले आंसर देखा जाए क्या होगा। चलिए, तो यहाँ पर हम दो क्वेश्चन लेते हैं। एक था यह इनफाइनाइट वायर था, इसमें करंट बह रही थी आई। हम यहाँ पे दो तीन क्वेश्चन अब ले रहे हैं, मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट। चलो, तो यहाँ पर करंट बह रही थी I one, ठीक। यहाँ पर एक वायर रखा हुआ था, करंट कैरिंग कंडक्टर ऐसे रखा हुआ था एक, इसका ना, हाँ, इस पे कितना फोर्स लगा, तो ये बाकी हम लोग पढ़ चुके हैं, इसको वहाँ थ्योरेटिकली समझा चुके हैं कि इस पर केवल फोर्स लग रहा है कि टार्क भी लग रहा है, कि केवल टार्क लग रहा है, कि दोनों लग रहे हैं। तो इस बात का हम पूरा अच्छा डिस्कशन फर्स्ट क्लास वहाँ पर प्रूफ करेंगे। तो फिर दोबारा हम यहाँ पे नहीं प्रूफ करने जा रहे हैं क्योंकि टाइम और लेंदी होता चला जाएगा कोर्स, ठीक। तो वहाँ पीछे पढ़ लीजिए इसको ना, ऑलरेडी इसको मैं डिस्कस कर चुका हूँ। देखो अब ये पॉइंट यहाँ से ए दूरी पर है और यह वाला पॉइंट यहाँ से बी दूरी पर है, ये है दिया हुआ। इसमें करंट कैरिंग कंडक्टर है, आई टू इसमें करंट बह रही है। अब यह देखो, पहली बात ये देखोगे कैसे निकालोगे फोर्स, तो मैं पीछे से इस क्वेश्चन को डिस्कस कर चुका हूँ ऑलरेडी। बस यहाँ हमको न्यूमेरिकल वैल्यू प्रूफ करके निकाल देनी थी, मेन फार्मूला इसका क्या है, यानी फोर्स कितना आया ये प्रूफ करना। बाकी प्रूफ हम पीछे पार्ट 7 का लास्ट पॉइंट। चलो देखो अब यहाँ पे इसकी magnetic field किधर लग रही है जानते हो, R D down L U, इधर इस वायर की magnetic field ब्लैक बोर्ड पे यह वायर है ब्लैक बोर्ड के ऊपर, तो इधर फील्ड अप और इधर field down inside black board. लगा दो ला, हाँ लगा दो, देखो देख रहे फोर्स किधर लग रहा है अप, यहाँ पर भी फोर्स किधर लगेगा अप, यहाँ पर भी फोर्स अप, पूरे वायर पर ऊपर की तरफ फोर्स लग रहा लग रहा। लेकिन यहाँ फील्ड है ज़्यादा, स्ट्रांग फील्ड है, मान लो हम नाम दे दें बी वन, और यहाँ फील्ड है कम बी टू, तो बी वन श्योर है कि B one greater than B two, means कि जैसे जैसे वायर के ऊपर हम आगे बढ़ रहे हैं फील्ड घट रही है, तो फोर्स जहाँ फील्ड कम वहाँ फोर्स कम, जहाँ फील्ड ज़्यादा वहाँ फोर्स ज़्यादा। तो यहाँ पर फोर्स एफ वन, यहाँ पर force F two, F one greater than F two. Clear? अब क्या हुआ? हाँ, तो फोर्स यहाँ से लेकर यहाँ तक कांस्टेंट है ही नहीं। तब अब जानते ही हो, किसी बात में आपको समझाया हूँ कि यह क्या करेगा, क्या करेगा, रोटेशन एंड एंड ओके, बाद में रोलिंग स्टार्ट कर देगा, मतलब कि ये रोटेट होता हुआ आगे चला जाएगा, ठीक। और यदि हम रोटेशन रोलिंग को छोड़ भी दें तो यहाँ से क्या करें, क्योंकि दिशा इसकी ये हो जाएगी और ये इसे फोर्स सीधा अप, जानते हो कि जब अपोजिट दिशा होती है दो वायर के बीच में तो फोर्स रिपल्सन होता है, तो यह रिपल्सन स्टार्ट हो जाएगा, रिपल्सन, और यह ट्रांसलेशन मोशन करना करता हुआ आगे निकल जाएगा, ट्रांसलेशनल मोशन। लेकिन तो आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन आ चुका है, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है ना कि ट्रांसलेशनल मोशन, तो पहले रोटेशन फिर ट्रांसलेशनल मोशन, ये, ये पार्ट सेवन में बहुत अच्छी तरह से वहाँ पर एक्सप्लेन है, आप वहाँ पे जरूर देख लीजिए। फिलहाल हमने यहाँ पर बता दिया क्या होगा। अब यहाँ की हमारा क्वेश्चन क्या था, हमारा क्वेश्चन था कि what is the force acting on this. तो जब यहाँ से लेकर के यहाँ तक वेरी कर रहा है तो you can not directly, you can not directly solve the, can not calculate the value of the direct force, what is the force. Okay, क्या करना पड़ेगा, फोर्स वायरिंग है ना, तो जब फोर्स वायरिंग है तो ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए क्या करते हो, take a element, take an a small element this, length माना डी एक्स, हाँ कहीं बीच में ले लें, यहाँ पर एक स्मॉल एलिमेंट ले लो, लेंथ कितना ले बेटा, देखो ये है एलिमेंट हमारा ले लिया, कितनी लंबाई है डी एक्स, कितनी दूरी पर, इससे एक्स दूरी पर, तो एक्स दूरी पर हमारी फील्ड कितनी होगी, इस बिंदु के इसके ऊपर फील्ड हमारी कितनी है, यानी कि यहाँ पर फील्ड कितनी है, अब ये देखना है हमको। तो B will be how much, mu naught by two pi I one by कितनी दूरी पर, यह x, this is the field because wire is infinite, तो आप the for infinite wire field will be so much always. ये तो बी का मान हो गया, इसमें करंट कितनी थी आई टू, तो what is the force, mind the force acting just up, तो अब कितना फोर्स, यहां नाम दिया D F, a small, small element small force, तो D F will be how much, current carrying conductor in the magnetic field वाला हेडिंग पढ़ लेना, वहां पीछे है सब। तो D F equal to I two, I two L, L means D X, I L B, B means this B, और क्या साइन 91, साइन 91 हो गया बेटा, लिख दें, चलो साइन 90। तो क्यों 90 देख रहे हो यार, आई यहाँ है, बी अंदर है, 90 हो गया। हाँ अब चलो, तो अब हमको एफ की वैल्यू पूरी बतानी थी, बस इंटीग्रेट कर दो दोनों साइड से, इंटीग्रेट कर दो, डी एफ इक्वल टू क्या आई टू डी एक्स और बी, इंटीग्रेट करो, यहाँ जीरो टू एफ लगा दो और यहाँ ए से ए प्लस बी। ओके देखो यहाँ पे यह ए है, अब पूरी लंबाई ए प्लस बी हो गई ना। देखो यह ए तो लोअर लिमिट हुआ ए फोर्स का, फोर्स का लोअर लिमिट यहाँ से फोर्स शुरू है तो फोर्स की लोअर लिमिट ए, ए से शुरू है, कहाँ तक, ए प्लस बी तक, ए प्लस बी तक, ए, ए से बी तक, तो हायर लिमिट हो गई ए प्लस बी और लिमिट हो गई ए से स्टार्ट है ए। चलो तो अब यहाँ कितना हुआ एफ इक्वल टू, चलो जो कांस्टेंट है बाहर निकालो, हाँ एक बात और कर दे, यहाँ वैल्यू पुट कर दे पहले हम। चलो इधर कितना आया एफ बराबर, चलो इधर रखो, हाँ चलो यही निकाल दो, आई टू को बाहर निकाल दो, निकाल दिया। चलो अभी डी एक्स अंदर रखे रहो, हाँ A, A plus B, A, A plus B लिख दिया, हाँ डी एक्स अंदर रखो, बी का मान लिख दो, mu naught by two pi और I one अपान कितना आया था, देखो यहाँ I one, हाँ I one है ना बेटा, ये I one अपान क्या एक्स, और क्या बचा है डी एक्स। ओके हो गया, आ जाओ नीचे आ जाओ, एफ बराबर I one कांस्टेंट, ये सब कांस्टेंट बाहर निकालो, mu naught by two pi I one I two और क्या, बस mu naught by two pi हो गया, I one I to हो गया, हाँ ठीक, कहाँ से कहाँ तक, ए से ए प्लस बी तक, किसका वन बाई एक्स का डी एक्स। ओके हो गया, चलो हम्म आ जाओ और आगे आओ, तो एफ बराबर कितना हुआ, mu naught by two pi I one I two और क्या one by x, one by x का क्या हुआ log x on base e limit a a plus b. What is the final answer?
Okay, I one I two log x, तो log a plus b minus log a बराबर क्या हो गया, log a plus b upon a, okay, on base e. This is the final answer. यहाँ क्लियर हो ना, लॉग एक्स है बेटा, तो ए बार क्या रखोगे, लग, रख दे क्या, चलो आ जाओ देख लो, वो भी देख लो, नहीं तो कहोगे कहाँ से आ गया। हाँ, एफ बराबर mu naught by two pi I by क्या है, नहीं I one I two, I one I two हो गया। अब देखो एक बार इसको करोगे तो क्या मिलेगा, क्या मिलेगा, log on e a plus b minus log और क्या ए, यही करते हो ना, हो गया। अब इसको क्या ले सकते हो, देखो एफ बराबर mu naught by two pi I one I two और क्या ब्रैकेट के अंदर log on base e a plus b by a, okay, तो वही है। तो final answer of this question is so much. क्या पढ़ रहे, physics, फैंटास्टिक हो गया। आ जाओ, हाँ नोट करो जल्दी, हम्म, साल नोट करिए फास्ट। हो गया, हम्म, हो गया होगा, कितना टाइम लोगे नोट करने में, हो गया। चलो आ जाओ, अब चलते चलते एक क्वेश्चन और देखते बेटा, हाँ तुरंत उसको भी देख लिया जाए, नहीं तो चलो एक क्वेश्चन और देख लिया जाए यहाँ पर। हम्म, नेक्स्ट पॉइंट, ये कोई एक चार्ज है क्यू वन, ये मूव कर रहा है और इसके बगल में एक चार्ज है क्यू टू, ये भी मूव कर रहा है, दोनों एक ही दिशा में जा रहे हैं।
हम्म, दोनों, हाँ दोनों एक ही दिशा में जा रहे हैं। इसकी वेलोसिटी है वी वन, इसकी वेलोसिटी है वी टू, दोनों पैरेलल हैं। हाँ पैरेलल दिख रहा है कि नहीं? चलो दोनों पैरेलल हैं, दोनों के बीच की डिस्टेंस है आर, दोनों के बीच की डिस्टेंस है आर। क्या इनके बीच, इनके बीच कौन सा फोर्स लगेगा? अरे भाई इनके बीच कौन सा फोर्स लगेगा? हाँ कौन सा फोर्स? चार्ज है, प्लस प्लस रिपल्सन तो होना ही है, कूलम्ब फोर्स रिपल्सन। तो एक तो इनके बीच फोर्स लग रहा है एफ, एफ क्या रिपल्सन। कोई और फोर्स है क्या? हाँ सोचो तो, कोई और है? नहीं, magnetic field में कुछ नहीं दी गई। दो चार्ज पार्टिकल है, पैरेलल जा रहे हैं, कोई और फोर्स के होगा? हाँ सोचो सोचो सोचो, physics की धुनाई हो रही है ना बेटा, पढ़ाई नहीं है धुनाई है। हाँ बोलो, कुछ और होगा? होगा, पक्का होगा। कौन? देखो इधर, जब भी कोई चार्ज पार्टिकल मूव करता है तो जानते हो कि जब भी कोई चार्ज पार्टिकल मूव करता है तो अपने चारों तरफ एक magnetic field प्रोड्यूस करता है, करता है ना? अपने चारों तरफ magnetic field प्रोड्यूस करता है। कहाँ से चारों तरफ, क्या मतलब? अरे भाई एक सेकेंड ले लो तो t बराबर जब एक सेकेंड होता है तो v बराबर वेलोसिटी क्या होती है? Distance upon time, distance upon time. तो वेलोसिटी बराबर मान लो चला डिस्टेंस L, माना L one, time t, velocity बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो v बराबर L one by T. Okay, क्या हुआ तब? हम्म, t इक्वल टू वन, तो t इक्वल टू वन, तो v इक्वल टू एल वन, यानी कि we one बराबर एल वन। एक सेकेंड में लंबाई कितने बराबर होती है? वेलोसिटी बराबर होती है। तो जानते हो क्या हुआ? एक सेकेंड में करंट बही कि नहीं? अरे भाई प्लस प्लस चार्ज जिधर जाता है उधर ही तो करंट बहती है। तो यहाँ माना करंट बही आई, I one. कितने इलेक्ट्रॉन हैं? एक। भाई देखो कितने इलेक्ट्रॉन हैं? एक। हाँ, कितने चार्ज हैं? एक, एक, है ना। तो ये हो गई लंबाई। इसका मतलब कि यह करंट एलिमेंट के जैसा बिहेव कर रहा, नहीं कर रहा। ये हुआ एल वन, तो वी, वी बराबर क्या हुआ? एल वन। We one बराबर क्या हुआ? एल वन। और ये बना क्या? Current element. तो इसमें करंट हुआ, सीधी सी बात, करंट हुआ I one, करंट हुआ I one और एलिमेंट डी एल जो हम अभी लिखते आ रहे थे हम लोग डी एल वो बना एल वन, तो I no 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 I one और एल वन बराबर we one, यहाँ ले लो we one, okay clear. अब ये क्या कर रहा है, यानी सिंपल कहने का सेंस ये कि यह करंट प्रोड्यूस कर रहा है, आ, ये करंट बह रहा है, करंट बह रही है तो magnetic field प्रोड्यूस कर रही है, मीन्स कि यह वायर इसके magnetic field में है और ये वायर इसके magnetic field में है। तो हम देखना चाहते हैं कि इसके ऊपर फोर्स लगेगा कि नहीं। तो अब इसने फील्ड इसके ऊपर कितना प्रोड्यूस किया, तो बी, बी वन बराबर, यानी कि एक नंबर का वायर, इसको एक नंबर दे दो, इसको दो नंबर दे दो, तो बी वन बराबर कितना प्रोड्यूस हुआ, mu naught by two I by R, हाँ आई बाई are, और आर बराबर क्या हुआ देखो, तो बी वन बराबर क्या हुआ, mu naught by two, no no वो क्या है, वो स्ट्रेट वायर है ना बेटा, तो क्या लोगे, हाँ फिर से देख लो, तो बी वन बराबर क्या हुआ, mu naught by two pi, infinite मान लेते हैं इसको ना, तो आई, आई मीन्स क्यू वन और क्या we one अपान कितने दूरी पर, आर दूरी पर, upon R, okay. I by R चाहिए, आई आई आई, ठीक, आई और क्या वी, और एल के स्थान पे क्या ले लें आर, मीन्स एल के स्थान पे क्या ले लें we one, तो क्यू वन we one, और चार्ज कौन सा है क्यू वन। अब जा देखना, अब ये वाली जो चार्ज है इसके फील्ड के अंदर है, तो क्या होगा, एफ बराबर जानते ही हो Q V B sine theta हुआ, थीटा इक्वल टू नब्बे डिग्री पर है, नाइन्टी पर, तो एफ बराबर कितना हो रहा है देखो, क्यू ये है क्यू टू, क्यू टू इसके ऊपर फील्ड है, इसकी वेलोसिटी है we to, we to, और फील्ड कितनी आई mu naught by two pi क्या Q one V one by R, what is the value, तो F equal to mu naught by two pi, और क्या देखो Q one, Q one Q two V one V two upon R, yes okay, this the fantastic answer. तो this is the force acting between two, two charge particles. अब क्या पढ़ रहे हो? हाँ physics. कमान, अब जा देखना। तो फील्ड इसके ऊपर है, हम्म? फील्ड, अ, इनसाइड है, अब वेलोसिटी इधर। अब सवाल है कि दोनों एक ही दिशा में जा रहे थे पैरेलल, तो इनके बीच रिपल्सन होगा कि अट्रैक्शन? अट्रैक्शन। क्या आया? So much attraction. यदि इनकी दिशा यानी कि दो चार्ज पार्टिकल यदि एक दिशा में जा रहे हैं तो इनके बीच अट्रैक्शन, और यदि अपोजिट जा रहे हैं तो रिपल्सन। नोट करो जल्दी, तो रिपल्सन होगा। क्लियर? क्लियर हो गए? तो इसका पढ़ रहे थे cyclotron पढ़ रहे थे हम लोग, Lorentz force, cyclotron, construction of cyclotron, दो चार्ज मूविंग चार्ज पार्टिकल के बीच फोर्स। क्लियर? तो आज का एपिसोड <laughs> हैं अभी चलता रहे, हैं क्या कर रहे हो, चलता रहे अभी, हैं तो चलो चलता रहे, स्टार्ट करें अगला हेडिंग। अब आगे है लेना हम लोग को न्यूमेरिकल्स, पूरी प्योर पूरी थ्योरी ना, यहाँ पर फोर्स की भी थ्योरी, तो पूरी थ्योरी हम लोगों ने एक्सप्लेन कर लिया है। Magnetic effect of current की पूरी थ्योरी हो चुकी है। अब इसके बाद हम लोगों को न्यूमेरिकल पढ़ना है, तो फिर मिलेंगे कब, जस्ट इसके बाद। हाँ, अब उधर जो दूसरे चैप्टर्स चल रहे हैं, तो अब इसका न्यूमेरिकल हम लोग लेंगे, इसमें हम मिलेंगे पार्ट 10 के साथ, magnetic effect part 10, just coming soon, just coming ना, बहुत जल्द अभी तुरंत स्टार्ट करेंगे। और हाँ, उधर आने वाला है electric field, अभी जो चल रहा चैप्टर, तो electric field में हमको इलेक्ट्रिक डाइपोल पढ़ाना है। क्यों? क्योंकि अब मैग्नेटिक इफेक्ट के बाद में हम यहाँ पर भी मैग्नेटिज्म में आ गए, अब मैग्नेटिज्म में डाइपोल पढ़ाना है, मैग्नेटिक डाइपोल, तो पहले इलेक्ट्रिक डाइपोल प्रूव करना है। यानी कि अब इलेक्-, इसके बाद जो एपिसोड आने वाला है electric field ना, electric field, और परहैप्स electric field का पार्ट्स 8 आएगा, सेवन शायद हुआ है, 8 आने वाला है। तो अब जो भी पार्ट होगा आप देख लो, तो जो भी पार्ट होगा वो आने वाला है। वहाँ क्या होगा, इलेक्ट्रिक, आ, इलेक्ट्रिक डाइपोल, टार्क, हाँ torque on the electric dipole, oscillations of the electric dipole, time period of the electric dipole. अब वहाँ इलेक्ट्रिक डाइपोल और मैग्नेटिज्म का इलेक्ट्रिक डाइपोल दोनों एक साथ, दोनों एक साथ पढ़ाएँगे। यानी कि पूरा इलेक्ट्रोस्टैट का इलेक्ट्रिक डाइपोल और पूरे मैग्नेटिज्म का इलेक्ट्रिक, मैग्नेटिक डाइपोल दोनों एक साथ, आधा इधर इलेक्ट्रिक आधा इधर मैग्नेटिक, एकदम बिल्कुल कंपैरेटिव स्टडी फटाफट समझ में आ जाए।
तो ये है हम लोगों का आगे की पढ़ाई। और क्या है, अब यहाँ के आगे यहाँ होने जा रहा है। अब यहाँ जो एक क्वेश्चन सबसे बड़ा फिक्स है, जानते हो कि moving coil galvanometer, galvanometer, galvanometer का कन्वर्जन अमीटर में, गैल्वेनोमीटर का कन्वर्जन वोल्टमीटर में, आइडियल अमीटर, वोल्टमीटर, उसके न्यूमेरिकल्स। तो अगला जो पार्ट होगा तो उसमें न्यूमेरिकल होगा, cyclotron और lorentz force वगैरह का न्यूमेरिकल होगा, और जो थ्योरी होगी वो गैल्वेनोमीटर की थ्योरी लेकर के मैं तुरंत आ रहा हूँ पार्ट टेन में। तो part ten of the magnetic effect of the current will be most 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 important part. और ऐसा कोई पार्ट ही नहीं है जो इंपॉर्टेंट ना हो, पढ़ना सब है, जम के पढ़ना है। और समझा? आ, अभी इलेक्ट्रिक जो electric field वाला पार्ट आने वाला है तो वहाँ वह बहुत क्लियर होना जरूरी है, तभी आगे का मैग्नेटिक मैग्नेटिज्म में तो पढ़ने में आसानी होगी। क्यों? क्योंकि वहाँ पर हम निकाले रहेंगे। मान लो अभी वहाँ इलेक्ट्रिक डाइपोल है, अब कहीं हम उसका वर्क डन निकालना है, हम थीटा डिग्री एंगल डिस्प्लेस कर रहे हैं, हमको वर्क डन निकालना है, तो जानते हो कि डब्ल्यू बराबर P E cos theta one minus cos theta two होता है। और जब यहाँ वहाँ पढ़े हो, अभी यहाँ निकालने की जरूरत नहीं है, यहाँ कहेंगे कि वर्क डन क्या होता है, तो कहोगे M B cos theta one minus cos theta two, solve हो गया, है कि नहीं? तो ठीक वहाँ जो फार्मूला होगा वो सीधा यहाँ पे लग जाएगा। तो ये हो गया मैग्नेटिक डाइपोल। आगे आ इसके बाद अदर जो भी चीज़ें हैं वो देखते हैं स्टेप बाय स्टेप, जम के पढ़िए, मस्त होके पढ़िए। ओके, बेस्ट ऑफ लक। फिर मिलते हैं magnetic effect part ten and, uh, and electric field and potential. Okay.